मैं कम्प्लीटली शॉक था, वो जो चाय का प्याला था मेरे मुंह के अंदर नहीं जा रहा था, क्योंकि मैं उस गांव से बिलोंग करता हूं जहां आज भी लोगों को पैन कार्ड का मतलब नहीं पता है। अगर लाइट चली जाती थी हमारे टाइम में तो दो महीना तो धरना प्रदर्शन करना पड़ता था, तब लाइट आती थी। डेढ़ साल के अंदर में मैं कार पे बैठ गया था, दो साल के अंदर में गुड़गांव जैसे शहर में अपना घर बना लिया था। सबसे ज़्यादा ज्ञानी व्यक्ति जो होता है ना वो साला होता है, विवेकानंद से कम तो किसी का होता ही नहीं। क्या कोई लड़का गर्लफ्रेंड बनाने से पहले अपने पिताजी को पूछता है? रात भर हम लगे रहते हैं व्हाट्सएप पर में, बाबू सोना लव you, तब तो नहीं पूछते हो।
बिल्कुल नहीं पूछते।
NETWORK MARKETING में सक्सेस होने के लिए ना एक गुण का होना बहुत ज़रूरी है, बेवकूफ़ होना। वो लाइफ मुझे नहीं जीना था कि उसमें होता है ना कि भैया दो बार पंच, एक बार लंच, लाइफ है टंच। सबसे पहला व्यक्ति अगर आपको कोई विरोध करता है ना तो आपके घर के लोग करते हैं।
NETWORK MARKETING का क्या है, पूरे हमारे सोसाइटी में, समाज में एक बना हुआ है कि अरे ये लोगों को जोड़ने वाला बिजनेस है, चैन सिस्टम है, एक को जोड़ो, दो को जोड़ो।
हिंदुस्तान के अंदर में डायरेक्ट सेलिंग के अंदर में वही कंपनियां टिकने वाली है जो आईडीएसए का मेंबर है। आप देखेंगे बीड़ी पीने वाले को बीड़ी पीने वाला मिल जाता है, गुटखा खाने वाला गुटखा खाने वाला ढूंढ लेता है, भजन कीर्तन करने वाला भजन कीर्तन वाले को ढूंढ लेता है।
लीडरशिप बहुत ज़रूरी है, NETWORK MARKETING तो इसी पे टिका हुआ है।
इस इंडस्ट्री में सक्सेस होने के लिए दो तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है सर। सबसे पहले तो बेवकूफ़ बन जाइए।
आज मैं देखता हूँ लोग बहुत परेशान हैं, कोई ना कोई बीमारी है लोगों को, कोई ना कोई डिजीज़ हर किसी को है, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बीमारियाँ तो सबको ही हैं, और नहीं भी हैं तो वो डिप्रेशन का शिकार हैं कोई ना कोई।
एनर्जी ड्रिंक जो बीस बीस रुपये में अवेलेबल है, लोगों को पता ही नहीं है कि जब आप एक एनर्जी ड्रिंक पी लेते हो ना तो आपने 800 ग्राम चीनी अपने बॉडी में डाली।
हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे बड़ी बात है कि हमारी माँ बहन बेटी अगर किसी दूसरे प्रोफेशन में है तो सिक्योर्ड शाम को घर लौटेगी या नहीं लौटेगी उसका पापा संदेह करता है।
अच्छा, NETWORK MARKETING का फ्यूचर आप कहाँ देखते हैं? मतलब आगे, आगे आने वाले टाइम में, आगे दस साल बाद? कई साल पहले की बात है जब मैं स्कूल में हुआ करता था, तो मेरे दादाजी के एक मित्र थे जो कि अक्सर घर आया करते थे। तो एक दिन क्या हुआ कि उनके साथ में एक और सज्जन घर पे आए। तो घर पे आए, उनको देख के ना थोड़ा-सा घर में सब लोग बहुत ज़्यादा नोटिस कर रहे थे उनको। एक्चुअली क्या था ना, वो थोड़े हट के आए थे, मतलब पूरा प्रॉपर ड्रेसअप, शाम को सात बजे के टाइम पे अगर कोई प्रॉपर ड्रेसअप में आया है, सूट पहन के, टाई लगा के और फॉर्मल शूज़, हाथ में ब्रीफ केस, तो लगता है सबको। तो वो घर पे आए और घर पे सबसे बातचीत की उनने, पापा से मिले और दादाजी से मिले, चाचा जी से मिले, सबसे मिल के बैठ के बात की उन्होंने। तो मैं वहीं साइड में बैठ के उनको सुन रहा था, उनको देख रहा था, नोटिस कर रहा था, मैं काफ़ी चीज़ें ऑब्जर्व कर रहा था। तो मैंने एक चीज़ देखी NETWORK MARKETING मैं समझ गया था हाँ ये NETWORK MARKETING के हैं। तो एक चीज़ मुझे इस उनको देख के समझ में आई कि if you are choosing public dealing then you will have to improve your communication, way of talking and the quality of convincing. ये चीज़ें मस्ट होती हैं फिर आपके लिए। अगर आपने पब्लिक डीलिंग प्रोफेशन आपने अगर चुना है तो ये चीज़ें आपके लिए मस्ट हैं, ये करना ही पड़ेगा आपको, इम्प्रूव कर रहा करेंगे तभी आप इस इंडस्ट्री में आगे जा सकते हैं। तो नमस्कार, मेरा नाम है अमन और आज इस सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए THE AMAN PODCAST के इस एपिसोड टू में जो आज हमारे मेहमान हैं वो NETWORK MARKETING इंडस्ट्री से ही हैं। लगभग सात से आठ साल हो गए उन्हें इस इंडस्ट्री में और उन्होंने अपना काफ़ी अच्छा कैरियर छोड़ के फिर इस प्रोफेशन में वो आए थे और आज काफ़ी अच्छी इनकम कर रहे हैं। इंद्रेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you thank you thank you very much thank you very much.
कैसे हैं सर आप?
बहुत ज़बरदस्त।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही लगता है क्योंकि NETWORK MARKETING के जितने भी लोग हैं उनका ऑरा इस तरीके का होता है, उनकी उनसे बात करो, उनसे आ, कभी भी मिलो तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी होती है क्योंकि अलग ही होते हैं वो। <laughs> ट्रेनिंग उनकी इस तरीके की होती है कि बिल्कुल होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सर मैं अगर जैसे जानना चाहूँ NETWORK MARKETING आपने कब ज्वाइन किया ये, मतलब NETWORK MARKETING और क्यों ज्वाइन किया?
बहुत अच्छा सवाल है अमन जी। सबसे पहले तो आपको थैंक यू वेरी मच कि आपने मेरा नाम सेलेक्ट किया अपने पॉडकास्ट के लिए।
Sir sir
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। एक्चुअली अगर मैं बात करूँ डायरेक्ट सेलिंग की, NETWORK MARKETING की, तो मैं बिल्कुल भी आना नहीं चाहता था।
ओके।
इस इंडस्ट्री से मुझे नफ़रत था। मुझे लगता था कि यार ये काम हमारे लायक नहीं है, this is not my cup of tea.
हम्म हम्म हम्म।
ये बिल्कुल मैं इसमें आना नहीं चाहता था। और लगभग आज से सात साल पहले 29 जून 2017 को मैंने इस बिज़नेस को ज्वाइन किया और ये आप फॉर्चुनेट ही मानिए कि मैं इस इंडस्ट्री में आ गया, क्योंकि मुझे नफ़रत थी।
हम्म हम्म
नफ़रत मतलब वो अव्वल दर्जे वाली नफ़रत कि भैया ये लोगों को जोड़ने का काम है, चेन बनाने का काम है, ये बेवकूफ़ बनाने का धंधा है, ये सब चलता नहीं है, ये निकम्मे निठल्ले लोगों का काम है।
हम्म हम्म
ये सारी धारणाएँ मेरे मन के अंदर में थी। लेकिन मैं थैंक यू करना चाहूँगा अपने मेंटर को, मेरे बचपन के मित्र हैं और साढ़े तीन साल उन्होंने मुझे फॉलो अप लिया।
ओके।
मैंने उनके बासठ नंबर को ब्लैक लिस्ट में डाला था।
अच्छा, ज्वाइन करने से पहले।
जी, जब भी वो मुझे कॉल करते थे मैं उनका नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल देता था। अब आप जैसे कोई लोग मिल गए तो उनका पहला नंबर मैंने ब्लैक लिस्ट में डाल रखा है, तो आपसे बोले कि अमन जी मुझे एक बार फ़ोन देना, दोस्त को फ़ोन करना है। और जैसे
अच्छा, किसी किसी दूसरे के फ़ोन से करते थे वो भी ब्लैक लिस्ट में आप डाल देते।
वो भी ब्लैक लिस्ट में, मैं बस इतना बोलता था हाँ हाँ आ, दोस्त बोलो क्या हाल चाल है, अभी पाँच मिनट में फ़ोन करता हूँ, और देन मैं ब्लैक लिस्ट में डाल देता था।
ओके। बिल्कुल।
क्योंकि बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ आई जो लोगों को बेवकूफ़ बना करके गई।
हुँ, हुँ, हुँ।
और वो जिस पहले कंपनी में थे बहुत अच्छे अचीवर रहे हैं, बहुत सारा पैसा भी कमाया, लेकिन बाद में उस कंपनी को गवर्नमेंट ने बैन करी।
हुँ।
तो मेरे मन में ये धारणा था कि मुझे भी फंसा देगा।
हुँ।
फाइनली मैं इस इंडस्ट्री में आया, एक लंबी जर्नी है, लेकिन मैं जर्नी में स्टार्ट से आपको बताऊँ अमन जी, तो मैं आना नहीं चाहता था, बिल्कुल भी नहीं आना चाहता था और दोस्त मुझे बार बार फ़ोन करते रहते थे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
फाइनली मैं एक बार गांव गया, मेरे दोनों बेटे का मुंडन था।
हुँ।
मैंने अपने दोस्त को फ़ोन किया कि दोस्त कब आओगे मेरे घर? तो बोला रात के साढ़े ग्यारह बजे आता हूँ, फिर बैठ कर के बातचीत करेंगे। तो हम दोनों ने साथ में खाना खाया और उन्होंने अपने घर पे आमंत्रित किया।
ओके।
नेक्स्ट डे जब मैं उनके घर पे पहुँचा तो वो दिन के नौ बजे तक सो रहे थे।
हुँ।
अब जब सो रहे थे तो मुझे लगा यार एक नॉर्मल आदमी नौ बजे तक कैसे सो सकता है, और उनके टीम के कुछ लीडर भी सो रहे थे।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो बचपन का मित्र था, पहले तो जाते ही मैंने दो लात मारी, फिर वो जग करके बैठे।
हुँ।
उनकी मैडम चाय वाय बना करके लेकर के आई और जैसे मैंने चाय का प्याला उठाया, उनका पहला सवाल था कि बेटा तेरा पासपोर्ट कहाँ है?
हुँ।
और अगर आप एक नॉर्मल आदमी से पासपोर्ट के बारे में पूछो तो उसका यही जवाब होता है, और जो मैंने दिया उनको, मैं बोला यार मुझे कौन सा दुबई जाना है, मैं क्या करूँगा पासपोर्ट बना करके।
हुँ।
बंदा अपना पासपोर्ट लेकर के आया, अपने मैडम का पासपोर्ट लेकर के आया, अपने बिटिया का पासपोर्ट लेकर के आया और मेरे सामने में रख दिया। बोला मैं दुबई जा रहा हूँ घूमने के लिए, इसलिए पूछ रहा हूँ। अब मैं कम्प्लीटली शॉक था, वो जो चाय का प्याला था मेरे मुंह के अंदर नहीं जा रहा था, क्योंकि मैं उस गांव से बिलोंग करता हूँ जहाँ आज भी लोगों को पैन कार्ड का मतलब नहीं पता है। अगर लाइट चली जाती थी हमारे टाइम में तो दो महीना तो धरना प्रदर्शन करना पड़ता था, तब लाइट आती थी। और ऐसे में बंदा दुबई जा रहा है, तो मैं कम्प्लीटली हैंग आउट। और मैंने उससे पूछा कैसे, तो उन्होंने अपना मेरा फ़ोन खुलवाया, अपनी डायरी निकाली और एक एक नंबर गिनवाया कि बेटा इतने बज के इतने मिनट में तूने मेरा ये नंबर ब्लैक लिस्ट में डाला, ये डाला, ये डाला, ये डाला। मैं बोला दोस्त गलती हो गई, अब बता करना क्या होगा। और मैं आया इस इंडस्ट्री में पैसा के लिए नहीं आया, क्योंकि मैं पैसा बहुत कमा रहा था सर। आ, मैं एक अच्छे कंपनी में, लिमिटेड कंपनी में जॉब किया करता था और उस कंपनी में आज भी लोगों को अगर जॉब लग जाए ना तो ऊपर वाले को लड्डू चढ़ाते हैं, गांव भर में मिठाइयाँ बढ़ती है। तो एक ऐसे कंपनी में एज ए स्टोर मैनेजर काम करता था। उसके बाद सैलरी ठीक ठाक थी, कंपनी ने फ्लैट दे रखा था, व्हीकल्स दे रखी थी और उसके बाद मैं ग्रेजुएशन तक के बच्चे को ट्यूशन पढ़ाता था। और लगभग लगभग उस टाइम में, ये बात है 2017 की, मैं लगभग सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास सिर्फ तीन बैच में ट्यूशन पढ़ाया करता था, सिर्फ ट्यूशन से।
ट्यूशन से।
लेकिन मेरी लाइफ स्टाइल जो थी, साढ़े छः बजे जगना है, देन चक्की पिसिंग एंड पिसिंग एंड पिसिंग, रात के साढ़े दस बजे तक यही चलता था।
हुँ, हुँ, हुँ।
और फिर हम दोनों वाइफ हस्बैंड आते थे, जो फ्रिज में सुबह की सब्ज़ी बना करके रखी है, फिर दो चार रोटियां बनाई, खा करके सोना, और कल से फिर वही सिस्टम होता था हम लोगों का।
हाँ, हाँ।
तो मैं आया था कम्प्लीटली टाइम कमाने के लिए कि भैया मुझे इस ज़िंदगी से छुटकारा चाहिए, पैसे तो मैं कमा रहा था।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
फिर मैंने इस बिज़नेस को ज्वाइन किया सर, 29 जून 2017 को ज्वाइन किया। 15 जनवरी 18 को मैंने जॉब को रिजाइन कर दिया था, क्योंकि मैं जितना जॉब से कमा रहा था उससे ज़्यादा पे आउट मैं यहाँ पे बना रहा था।
ओके, जो जॉब आप करते थे।
डेढ़ साल के अंदर में मैं कार पे बैठ गया था। दो साल के अंदर में गुड़गांव जैसे शहर में अपना घर बना लिया था। कभी ज़िंदगी में पासपोर्ट का मुंह नहीं देखा था। जब पहली बार मैं फ्लाइट पे बैठने गया साहब, आप उस स्टोरी को सुनोगे ना तो आप कहोगे कि यार मतलब कम्प्लीटली अमेजिंग था। मैं जब दिल्ली एयरपोर्ट पर मैं पहुंचा, मुझे कलकत्ता से फ़्लाइट लेना था थाईलैंड के लिए, अकेला नहीं गया था।
हुँ। हुँ, हुँ।
पहली बार विदेश यात्रा गया तो अपने साथ छः लोगों को लेकर के गया।
हुँ, हुँ, हुँ।
That's a power of direct selling network marketing.
hmm.
तो जब मैं दिल्ली एयरपोर्ट पे गया तो मैंने देखा कि लोग कान में वॉकमैन टाइप का कुछ कपड़े का लगा रखे, और मेरा ये पहला सफ़र था।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैंने जब देखा तो मैं मन में सोच रहा था ये सारे के सारे लोग पागल हैं क्या, ये कान में ना वॉकमैन है ना कुछ सुनने वाला है, ये कान में क्यों लगा रखा है। जब मैं प्लेन पे बैठा और जब वो हाइट पर मैं पहुंची तो मेरा दोनों कान सुन्न हो गया एयर की वजह से। तब मुझे पहली बार पता चला कि भैया प्लेन में ना वो कान में कुछ लगा करके शुरुआत में जाना पड़ता है। फिर मैंने एयर होस्टेस को बुलाया, बोला बहन जी थोड़ा रुई लेकर के आओ।
हुँ। हुँ।
और जब मैं कलकत्ता उतरा एयरपोर्ट पर मैं तो मेरा दोनों कान से बिल्कुल कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा था।
हुँ।
तो वहाँ से इस जर्नी की शुभारंभ हुई थी और आज लगभग दस हज़ार लोगों की टीम को मैं लीड करता हूँ, इंडिया के बारह स्टेट में जाता हूँ। कम्प्लीटली मैं टाइमली फ्री हूँ, जब मर्जी होता है तब मैं उठता हूँ, जब मर्जी होता है तब मैं काम करता हूँ और ऊपर वाले का शुक्रिया करता हूँ, अपने उस दोस्त का हमेशा शुक्रिया करता हूँ।
हुँ, हुँ।
और अब तो सपने बड़े बड़े हैं सर, अब तो मेरी बिटिया का सपना, अपने सपने तो जितने थे वो सारे पूरे हो चुके हैं। टीम के अंदर में अभी बारह से पंद्रह लोग हैं जो कार के सफ़र पर में, कुछ लोग मुझसे ज़्यादा इनकम बनाते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
खुशी वहाँ होती है कि भैया मैंने अकेला स्टार्ट किया था और आज इस सफ़र में हज़ारों लोग मेरे साथ चल रहे हैं।
हुँ, हुँ।
अब एक बड़ा सपना है अमन जी, और ये सफ़र जारी रहा तो पूरा हो जाएगा। बिटिया का सपना है, हमेशा पूछती थी पापा स्विमिंग पूल वाला घर चाहिए जिसके छत के ऊपर स्विमिंग पूल हो। तो 2026 22 जनवरी उसका बर्थडे आता है, एक करोड़ का घर जिसके छत के ऊपर में स्विमिंग पूल हो और मेरा पसंदीदा कार है रेंज रोवर, उस पर चढ़ करके मैं उस घर में एंट्री लूँ।
ओके।
तो ऐसे स्टार्ट हुआ है ये जर्नी और बहुत सारे लोगों के सपने अभी पूरा करना है, अभी तो सफ़र आधा भी नहीं हुआ है।
हुँ, हुँ। तो इंद्र जी मैं अगर देखूँ जैसे कि आपने अ, अच्छी खासी जॉब थी आपकी एक लिमिटेड कंपनी में, उसके साथ-साथ आप ट्यूशन भी करते थे। 70-80 हज़ार रुपए का पर मंथ ट्यूशन भी था, उसके साथ-साथ जॉब भी अच्छी चल रही थी। तो एक मतलब स्टेबिलिटी थी आपके पास। उसके साथ आपने फिर ये मतलब घरवालों को कैसे कन्विंस किया कि मतलब आप जॉब छोड़ रहे थे, ट्यूशन छोड़ रहे थे और एक ऐसे फ़ील्ड में जा रहे थे जहाँ जहाँ आपको मतलब कुछ पता ही नहीं था कि यहाँ पे क्या होने वाला है। तो घरवालों को कैसे मनाया? और आपने खुद को मतलब एक अंदर से वो होता है ना डर होता है कि अगर ये नहीं कर पाए तो क्या जॉब भी गई हाथ से, ट्यूशन भी चले जाएँगे, मतलब ये एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी की बात आती है, तो उसके लिए फिर आपने मतलब ये ये स्टेप कैसे उठाया आपने?
बिल्कुल। बहुत सही सवाल पूछा आपने अमन जी। जब मैंने इस बिज़नेस को ज्वाइन किया और मैं अपने पिताजी के पास गया तो उन्होंने हाथ में कुछ प्रोडक्ट वगैरह देखे, तो उन्होंने तुरंत बोला, अच्छा उसके पास गया था वो ज्वाइन आधार कार्ड तो नहीं दे दिया तूने? मैं बोला नहीं पापा ऐसा कुछ नहीं किया हूँ।
हुँ।
उनको बाद में पता चला एक महीने के बाद में, और खूब गालियाँ मिली जितनी मिलनी चाहिए। लेकिन मेरा ये डिसीजन था कि मैं ऐसे नहीं जाऊँगा, ऊपर वाले के पास ऐसे नहीं जाऊँगा।
हुँ, हुँ।
मुझे चाहिए था कि एक सिक्योर इनकम चाहिए जिसमें टाइम की कम से कम आज़ादी हो, क्योंकि वो लाइफ मुझे नहीं जीना था कि उसमें होता है ना कि भैया दो बार पंच, एक बार लंच, लाइफ है टंच, ऐसा नहीं चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ। ओके।
तो मैं आया और मेरे पास दो ऑप्शन था, एक जॉब भी था, ट्यूशन भी था।
हुँ।
तो मैंने सोचा कि इसको करके देखते हैं, दो महीना, चार महीना, छः महीना प्रॉपर अच्छी तरीके से करके देखते हैं। जब जॉब के इनकम को मैं क्रॉस कर जाऊंगा उसके बाद मैं जॉब को छोड़ूंगा। तो मैंने उसको साथ में लेकर के चला था, मैंने जॉब को क्विट नहीं किया था, ट्यूशन को बंद नहीं किया था।
हुँ।
लेकिन जिस दिन मैं जॉब के इनकम को क्रॉस कर लिया उसके बाद मैंने जॉब को क्विट किया।
हुँ।
फिर जिस दिन लॉकडाउन पड़ा उसके बाद से मैं कभी ट्यूशन पे नहीं गया क्योंकि उतना इनकम का लेवल हो चुका था। लेकिन इस सफ़र में दिक्कतें बहुत हुई सर, क्योंकि आ, सबसे पहला व्यक्ति अगर आपको कोई विरोध करता है ना तो आपके घर के लोग करते हैं।
बिल्कुल।
जब भी आप कुछ करना चाहोगे, मैं अगर बात करूं अपनी और अपने मैडम की, तो जब मैंने इसको ज्वाइन किया तो मेरा और उनके बीच में इंडिया पाकिस्तान वाला माहौल होता था, क्योंकि उनको लगता था कि सब कुछ बर्बाद हो जाएगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
कुछ टाइम तो था नहीं मेरे पास में, साढ़े छः बजे जगना है, उसके बाद मुझे बिटिया को तैयार करना है, वो नाश्ता बनाएगी, फिर मैं उसको स्कूल ड्रॉप करूंगा, साढ़े आठ बजे जॉब पे जाऊंगा, एक बजे मैं लंच में आऊँगा, पौने दो बजे बिटिया की छुट्टी होगी और फिर दो बजे मुझे ऑफिस ज्वाइन करना है, साढ़े पाँच बजे मैं जॉब जॉब से आऊँगा, फिर मैं ट्यूशन के लिए चला जाऊँगा, रात के साढ़े दस बजे आऊँगा। और लोगों के पास नॉर्मल टाइम तो यही होता है। तो मैंने दो ट्यूशन ऑफ किया और उसके बाद स्टार्ट किया। तो सबसे ज़्यादा लेकिन मैडम को फिर धीरे धीरे भरोसा हुआ कि नहीं अच्छा काम है। उन्होंने सपोर्ट किया, बहुत सपोर्ट किया। उनके सपोर्ट के बिना तो मैं आगे बढ़ ही नहीं सकता था। और फाइनली वो टाइम आया जब परिवार वाले भी खुश हैं, दुनिया भी इज्जत सम्मान देती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आ, बहुत सारे लोग मिलते हैं और आज उस डिसीजन जो हमने लिया था कभी सात साल पहले उसकी तारीफ़ करते हैं कि नहीं इंदर जी आ, बाकी के दुनिया में आप अकेले सक्सेस थे, आज के दौर में आप अपने साथ एक सक्सेस लोगों का काफिला लेकर के चल रहे हो, तो खुशी होती है अमन जी।
बिल्कुल, बिल्कुल। अगर मैं जैसे देखूँ अ, आपने 7 साल पहले जॉइन किया था, तो स्टार्टिंग में काफ़ी सारे मतलब आपको ऐसे चैलेंजेज़ आए होंगे जैसे कि आप उम, स्टार्टिंग में इतना आसान नहीं होता है, लोगों को मनाना, अपना प्रोडक्ट दिखाना और उनको अ, कहना कि आप जॉइन कर लीजिए, आप आ जाइए इस फ़ील्ड में आ जाइए क्योंकि NETWORK MARKETING का क्या है पूरे हमारे सोसाइटी में, समाज में एक बना हुआ है कि अरे ये लोगों को जोड़ने वाला बिज़नेस है, चेन सिस्टम है, एक को जोड़ो, 2 को जोड़ो मतलब एक एक आप जुड़ गए, आप 3 लोगों को लेके आइए, वो आगे 3 लोगों को जोड़े, इस तरीके का मतलब पूरे में फैला हुआ है। आप मैं अ, ख़ासकर अपनी सोसाइटी की बात करूँ अ, समाज की पूरे की, तो मतलब लोग यही कहते हैं कि अरे बेकार है, इसमें कुछ नहीं है, ठगने वाला काम है, लोग बस इसी तरीके से। तो स्टार्टिंग में आपको भी फ़ेस करना पड़ा होगा ये, तो फिर उस टाइम पे आपने कैसी इतनी बड़ी टीम बनाई हो कि आज 10,000 से ज़्यादा लोग आपके अंडर काम कर रहे हैं, आपकी टीम में हैं। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था और वो भी 7 साल के अंदर। स्टार्टिंग में इतना सारा फेलियर आपको भी मिला होगा, तो उसके बारे में थोड़ा-सा बताइए?
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। देखिए हर फील्ड के अंदर में स्ट्रगल है और आ, मैंने भी जब ज्वाइन किया था, आप किसी भी इंडस्ट्री को ले लो, आप फिल्म इंडस्ट्री को ले लो, आप मेडिकल इंडस्ट्री को ले लो, आप एजुकेशन इंडस्ट्री को ले लो, टाइम देना पड़ता है लोगों को।
हुँ। हुँ।
जब तक आप टाइम नहीं देंगे तब तक आप सक्सेस नहीं होंगे। लेकिन इस इंडस्ट्री के प्रति जो लोगों के अंदर की जो धारणाएँ हैं ना, पता कुछ भी नहीं है, लेकिन हर व्यक्ति प्रवचन देने को तैयार है। ज्वाइन किया, दो दिन वर्क किया, एक मीटिंग ट्रेनिंग सेमिनार में गया, मोटिवेट हुआ, आया, लोगों के थपेड़े पड़े, क्योंकि मार्केट में तो सारे ऐसे ही लोग मिलने हैं और सबसे मजबूरी है कि काम भी उन्हीं के साथ हमको करना, उन्हीं को बताना है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो लोगों के पास नॉलेज नहीं है, लेकिन हर व्यक्ति ज्ञान देने को तैयार है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। आ, मैं जिस कंपनी में था उस कंपनी में लगभग मान करके चलो आप, मैंने 50 प्लस लोगों को ये दिखाया और सबने फुल मोटिवेट किया, आप दुनिया हिला देंगे, फाड़ देंगे, लेकिन किसी ने ज्वाइन नहीं किया क्योंकि मैं गलत ट्रैक पे काम कर रहा था।
हुँ, हुँ, हुँ।
फिर सही तरीके से मैंने उसको स्टार्ट किया और पहली ज्वाइनिंग आई थी हमारी 50 प्लान दिखाने के बाद, शायद कोई और होता तो भाग जाता, लेकिन मुझे पता था कि हर जगह काम करना पड़ता है, समय देना पड़ता है। ये जो लोग आपको मार्केट में बुराई कर रहे हैं ना, इनको नॉलेज नहीं है, वो सुनी सुनाई बातों पर में भरोसा करते हैं। जैसे सपोज करो एक बिजली वाले को अमन जी आप भी जानते होंगे, पता है वो पेचकस लेता है, पिलास लेता है, टेस्टर लेता है, बिजली ठीक करता है।
हुँ।
लेकिन किसी दिन अगर मैं मोटिवेशन में मैं भी ये कह दूं कि मैं भी बिजली का सारा काम जानता हूं और जा कर के ट्रांसफार्मर पर मैं चढ़ जाऊं तो मेरा तो काम हो गया। तो ये मुझे पहले दिन से पता था कि ये जो सामने वाला जो बुराई करता है ना, या तो उसका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है या उसके पास में उन चीज़ों की नॉलेज अच्छी नहीं है। और मैंने अपने नॉलेज पे काम करना शुरू किया, एक्सपीरियंस गेन किया। शुरू में गुस्सा आता था जब लोग मना करते थे कि भैया इतनी अब अच्छी अपॉर्चुनिटी को कैसे मना कर रहे हैं। मैं यहाँ पर मैं एक कहानी सुनाना चाहूँगा आपको, और ये ज़बरदस्त कहानी है।
हाँ जी, हाँ जी।
एक दिन मैं अपनी बिटिया को लेकर के स्कूटर पर मैं स्कूल जा रहा था, तो बहुत सारे गधे मैदान में चल रहे थे, बहुत सारे गधे थे। और जैसे ही मेरी बिटिया ने देखा गधों के तरफ, तो उसको गधे में और घोड़े में फ़र्क नहीं समझ में आता था। चार साल की थी उस टाइम में। तो स्कूटर के पीछे से बिटिया मेरी बोली कि पापा देखो कितने सारे घोड़े चल रहे हैं।
हुँ।
मैंने जब देखा उनके तरफ तो मुझे, मैंने बोला बेटा ये तो घोड़े नहीं है, सब के सब गधे हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
और उसने न कभी गधे का नाम सुना था, न कभी उनकी पहचान थी, क्योंकि सेम जस्ट लाइक सेम दोनों चीज़ें होती है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैंने अपनी बिटिया को बोला कि बेटा ये घोड़े नहीं है, ये गधे हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
चार कदम जब मेरा स्कूटर आगे बढ़ा तो मेरी बेटी ने एक जवाब दिया था, और ये जवाब NETWORK MARKETING करने वाले जो लोग मार्केट में बुराई सुन करके आते हैं उन सब के लिए है। मेरी बेटी ने बोला कि पापा अच्छा समझ में आ गया मुझे। मैं बोला बेटा क्या समझ में आया?
हुँ।
बोला पापा वो गधे वाले घोड़े हैं। तो मार्केट में जो आपको बुराई करते हुए दिख रहे हैं ना, वो एक्चुअल में घोड़े नहीं है।
हुँ।
उसने यहाँ स्ट्रगल नहीं किया, वो सारे के सारे गधे वाले घोड़े हैं।
हुँ, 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 हुँ।
और मुझे ये पहले दिन से पता था कि मुझे गधे वाला घोड़ा नहीं बनना है, लंबी रेस का घोड़ा बनना है।
हुँ, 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 हुँ।
तो मैंने अपने एक्सपीरियंस को गेन किया, अपने नॉलेज को गेन किया, चीज़ों को आगे बढ़ाया। और अब मैं जब लोगों के पास में जाता हूँ, उनकी बातें सुनता हूँ, जब लोग सवाल करते हैं तो अब मेरे पास प्रॉपर उसका जवाब होता है। आपको मार्केट में जितने भी लोग मिलेंगे, या तो उसका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है, या कोई ऐसी कंपनी में उन्होंने काम किया जो ले भागा थी, दो जोड़ दो भागा दो निकल लो। तो ऐसी कंपनियाँ चलती नहीं है। दूसरी चीज़, जब मैंने इस कंपनी को ज्वाइन किया था तो मैं श्योर था कि मैं अच्छी कंपनी के साथ में और अच्छी प्रोडक्ट के साथ में हूँ। ये सारी चीज़ें थी क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर में डायरेक्ट सेलिंग के अंदर में वही कंपनियाँ टिकने वाली है जो आईडीएसए का मेंबर है।
हुँ, हुँ, हुँ।
आईडीएसए यानी इंडियन डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएशन। जैसे आप बैंक को आरबीआई कंट्रोल करती है,
हुँ, हुँ, हुँ।
इंश्योरेंस सेक्टर को आईआरडीए, हेल्थ सेक्टर को डब्ल्यूएचओ।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो इससे पहले क्या था, हिंदुस्तान में ऐसा कोई रेगुलेटरी बॉडी नहीं था और गवर्नमेंट ने इसके लिए रेगुलेटरी बॉडी लगाया।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो कंपनियाँ आज भी लाखों चल रही है, लेकिन आईडीएसए का मेंबर नहीं है ना, तो कहीं ना कहीं दिक्कतें चल रही है उसके साथ। और मैं पहले दिन से सिक्योर था कि मैं अच्छी चीज़ों के साथ में हूँ, अच्छा वर्क कर रहा हूँ। और हर जगह होता है, हर फील्ड में होता है सर। स्कूल में तो बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं, हर बच्चा इंजीनियर नहीं बनता, हर बच्चा डॉक्टर नहीं बनता। तो ये मुझे पता था कि ये वो लोग हैं जो किसी न किसी वजह से फेल्योर्ड हैं और मुझे सक्सेस लोगों की श्रेणी में शामिल होना था, फेल्योर्ड लोगों की श्रेणी में नहीं। तो मैं आगे बढ़ता चला गया, काम करता चला गया और लोग तो मिल ही जाते हैं।
हुँ।
आप देखेंगे, आप ट्रेन में जाइए, आप देखेंगे बीड़ी पीने वाले को बीड़ी पीने वाला मिल जाता है, गुटखा खाने वाला गुटखा खाने वाला ढूंढ लेता है, भजन कीर्तन करने वाला भजन कीर्तन वाले को ढूंढ लेता है।
ढूँढ लिया। बिल्कुल।
सेम था मेरे साथ भी। और मैंने एक बार अपने गुरुजी को फ़ोन किया, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। तो मैंने फ़ोन किया कि गुरुजी लोग सुनते नहीं है, <laughs> मैं किसके पास जाऊं? तो उन्होंने यही जवाब दिया था मुझे कि भैया मुझे बता, भजन कीर्तन वाले को मिल जाता है भजन कीर्तन करने वाला? हाँ जी बिल्कुल मिलता है। अच्छा दारू पीने वाले को दारू पीने वाला? बोले बिल्कुल मिल जाता है। अच्छे बच्चे को अच्छा बच्चा मिल जाता है? बोला हाँ। गांजा पीने वाले को गांजा पीने वाला मिल जाता है? बोला बिल्कुल मिल जाता है। तो बोला बेटा अभी तो पक्का गजेरी नहीं हुआ है, जिस दिन गजेरी बन जाएगा उस दिन तुझे भी गांजा पीने मिल, वाला मिल जाएगा। और मुझे ये चीज़ समझ में आ गई कि अपने आप को डेवलप करना है, चीज़ों को आगे बढ़ाना है। मैं बढ़ते चला गया, लोग आते चले गए, कारमा बनता चला गया।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर। अच्छा, ये जिस तरीके की आपकी टीम है, 10,000 लगभग 10,000 लोगों की टीम है, आपके अंडर काम करते हैं। तो इनको सँभालना एक लीडरशिप एक लीडर का जो काम होता है, टीम को पूरा अ, मैनेज करना क्योंकि अ, कई लोग बीच में छोड़ के चले जाते हैं, बीच में अ, कई लोग क्विट कर देते हैं और किसी न किसी रीज़न की वजह से कोई बहाना मारते हैं या फिर कुछ और मतलब छोड़ते बहुत लोग हैं और उनको सबको मैनेज करना, बैलेंस बना के रखना, उनको हर दिन मोटिवेशन देना, सेमिनार्स उनके अ, कराना, तो ये कैसे कर पाते हैं? क्योंकि लीडरशिप बहुत ज़रूरी है, NETWORK MARKETING तो इसी पे टिका हुआ है, लीडरशिप पे, तो उसके बारे में बताइए।
अरे बहुत अच्छा सवाल किया आपने अमन जी। आ, लोगों को मैनेज करना जस्ट लाइक मेढक को तोलना।
मेढक को आप तराजू में डालो, बीस पकड़ के डालोगे, पाँच उधर फुदक करके निकल जाएँगे, पाँच उधर फुदक करके निकल जाएँगे। लेकिन फिर भी इतने लोगों को मैनेज कैसे किया जाता है, इसको बोलते हैं सिस्टम।
हुँ।
अब जब आप लोगों को लेकर के आते हो, उसको डेवलप करते हो, सिस्टम में डालते हो, तो सारी चीज़ें अपने आप पॉसिबल हो जाती है। क्योंकि एक व्यक्ति की दस हज़ार लोगों की भीड़ को संभाल नहीं सकता, उसके लिए सिस्टम बना है।
हुँ।
अब मैं आपको सिस्टम के बारे में बताना चाहूँगा, सिस्टम होता क्या है। पहली बार जब ट्रक बना तो ट्रक पंचर भी हुआ, तो पंचर बनाने के लिए 500 लोगों को बुलाया गया। 500 लोगों ने उसमें सरिया, लकड़ी, बेलचा फंसाया, फिर टायर को उठाया, फिर पंचर बना। किसी व्यक्ति के ब्रेन में ये बातें आ गई कि यार जब जब ट्रक पंचर होगा क्या 500 लोगों की भीड़ इकट्ठा की जाएगी?
<laughs>
तो उसने एक सिस्टम बनाया जिसका नाम है जैक, और उस जैक को लगा करके 12 साल का बच्चा भी ट्रक का पंचर बना देता है।
हुँ।
तो सेम डायरेक्ट सेलिंग में, NETWORK MARKETING में एक सिस्टम काम करता है।
बिल्कुल।
लीडर्स अगर, लोग अगर उस सिस्टम को फॉलो करने लग जाए तो सब कुछ ऑटोमेटिक चलता चला जाता है, होता चला जाता है, आपको परेशान कम होना पड़ता है। तो सिस्टमेटिक ढंग से अगर आप काम करते हो, सिस्टम को लेकर के चलते हो, जैसे ये अभी ये देखिए, ये जल रहा है, ये भी एक सिस्टम के साथ प्लग है, ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये इसका कहीं ना कहीं स्विच होगा। सब कुछ हमने तैयार किया और अगर उस स्विच को ऑन नहीं करूँ तो क्या ये जलेगा?
हुँ। बिल्कुल।
तो ये कहलाता है सिस्टम। ये एक सिस्टम से प्लग्ड है, तो लोगों को लेके आते जाइए, चीज़ों को बताते जाइए और सिस्टम से प्लग करते चले जाइए, सब कुछ अपने आप हो जाता है। तो डायरेक्ट सेलिंग में सिस्टम काम करता है टीम को संभालने के लिए, और अच्छा लीडर सिस्टम के हिसाब से काम करता है, डेवलप होता चला जाता है। तो मेरा कोई रोल नहीं है, मैंने अपने आप को डेवलप ज़रूर किया है, लेकिन सिस्टम में सबको डाला है, इस वजह से सब कुछ अच्छा होता चला जा रहा है।
Okay, okay. अच्छा, तो इंदर जी एक चीज़ और बताइए अ, NETWORK MARKETING के बारे में सब जानते हैं। इसकी सबसे गलत धारणा बताइए जो कि लोगों के अंदर बनी हुई है NETWORK MARKETING को लेके।
हाँ, बहुत अच्छा सवाल है। हाँ, मैं एक बार अपने साले के पास में बैठा और एक बात मैं आपके नॉलेज के लिए बता दूँ कि इस दुनिया में सबसे ज़्यादा ज्ञानी व्यक्ति जो होता है ना, वो साला होता है। विवेकानंद से कम तो किसी का होता ही नहीं है। तो मैं अपने साले के पास में बैठा, मैं बोला बाबू ज्वाइन कर ले, और उसने बोला भैया चुटकी बजा करके ना इतने लोगों को मैं ज्वाइन करवा दूँगा। मैं बोला ठीक। उसने अपने दोस्त को फ़ोन किया और दोस्त को जैसे ही बताया NETWORK MARKETING डायरेक्ट सेलिंग, तो उसका जो रिएक्शन आया, तो मुझे फ़ोन किया उसने, बोला भैया, मैं बोला हाँ, मैंने अपने दोस्त को फ़ोन किया था। मैं बोला हाँ बता क्या हुआ। बोला ऐसे रिएक्ट किया जैसे मैंने उसका किडनी मांग लिया हो। तो NETWORK MARKETING के प्रति पब्लिक की धारणा यही है, उसके पीछे उसकी कोई गलती नहीं है। हिंदुस्तान में डायरेक्ट सेलिंग लगभग 95 के आसपास आई।
हुँ।
उस टाइम में लोगों के पास में नॉलेज था नहीं।
हुँ।
कुछ अच्छी कंपनियां आई और जहां अच्छी चीज़ें आती हैं वहाँ बुरी चीज़ें भी आती हैं। तो कुछ अच्छी कंपनियां आई, वो जेन्युइन प्रोडक्ट बेच रही थी, घर के यूज के सामान बेच रहे थे। हिंदुस्तान के लिए ये सारी चीज़ें नई थी और उसी में कुछ डी टाइप की कंपनियां घुसी, उसने स्कीम और स्कीम लेकर के मार्केट में पहुंची।
हुँ।
इतना लगाओ, क्योंकि प्रोडक्ट शुरुआत में जो आए थे वो विदेशी कंपनी के थे, काफ़ी कॉस्टली भी थे, तो प्रोडक्ट में लोगों का इतना इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन कॉन्सेप्ट में इंटरेस्ट था।
हुँ, हुँ।
तो लोगों ने इसको तोड़ा मरोड़ा जोड़ा और बोला पैसे लगाओ पैसे कमाओ, पैसे लगाओ पैसे कमाओ। और फिर दो चार दस लोगों को पैसे दिए भी, वापस भी आया, लेकिन नब्बे परसेंट लोगों के पैसे लेकर के भाग गए। तो उस टाइम का जो एक्सपीरियंस है ना, किसी के पिताजी ने किया, किसी के दादाजी ने किया, किसी ने खुद किया, 95, 96, 97, तो उस टाइम की धारणाएं अब तक चलती चली जा रही है। और एक बात है कि बुरी चीज़ें जल्दी फैलती है, अच्छी चीज़ें धीरे धीरे फैलती है।
बिल्कुल।
वैसे ही हमारे समाज के अंदर में ये सारी चीज़ें प्रचलित हो गई और अभी तक लोग इन चीज़ों से कन्नी काटते हैं कि भैया डायरेक्ट सेलिंग बुरा है, ये तो बेवकूफ़ बनाने का धंधा है, ये सब चलता नहीं है, ये सब निकम्मे निठल्ले लोगों का काम है, ये सारी चीज़ें चलती आ रही है। लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, गवर्नमेंट इसके प्रति बिल्कुल सजग है, सतर्क है। इसके लिए गाइडलाइन आ चुका है, इसका कानून बन चुका है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर में इसके लिए कोर्स चालू है। आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि NETWORK MARKETING लोग ऐसे नहीं ज्वाइन कर पाएंगे, उनको प्रॉपर एग्जाम देना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें करके जानी पड़ेगी। लेकिन अब धीरे धीरे लोगों की धारणाएं चेंज होती चली जा रही है और आज भी बहुत सारी कंपनियां हैं, आ, कुछ क्रिप्टो करेंसी, सोशल ट्रेड, जो बहुत सारे लोगों का पैसा लेकर के, तो लोगों को ये नॉलेज नहीं है कि एक्चुअल में NETWORK MARKETING होता क्या है, NETWORK MARKETING में करना क्या पड़ता है, जेन्युइन कंपनी क्या है, काम कितना करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन अब लोगों की धारणाएं चेंज हो रही है, लोग बदल रहे हैं, चीज़ों को अच्छी तरीके से समझ रहे हैं। और किसी भी कंट्री में जब चीज़ें नई शुरू होती है ना, तो 20 साल तक तो उसके फाउंडेशन में लग जाता है। आप एक अच्छी बिल्डिंग बनाओगे ना तो फाउंडेशन में वर्क लगता है। हर इंडस्ट्री में ये होता है। आपने शेयर मार्केट में बहुत बार धंधा सुन, घोटाला सुना होगा, हर इंडस्ट्री में है। तो यहाँ भी वो सारी चीज़ें हुई, लेकिन अब धीरे धीरे लोगों की नज़रिया बदलता चला जा रहा है। लोग अब समझते हैं, बैठते हैं, सुनते हैं। तो ये ऐसे ही चलता रहेगा सफ़र। और निगेटिविटी तो हर जगह चलेगी सर।
बिल्कुल।
फिल्म इंडस्ट्री में चले जाइए, प्रत्येक दिन तीन लाख से ज़्यादा लोग मुंबई पहुंचते हैं हीरो हीरोइन बनने के लिए। कितने पॉपुलर हीरो हैं हिंदुस्तान में।
बिल्कुल।
बाकी लोगों के लिए तो वो इंडस्ट्री निगेटिविटी वाली हो गई है।
हुँ।
लेकिन इस इंडस्ट्री की खासियत बहुत सारी है, रोज़गार आप पैदा कर सकते हैं। आज मैं जब जाता हूँ सड़कों पर, मैं देखता हूँ रेड बत्ती पे आप खड़े हो जाओ तो आपको कार रुकने से पहले ना पाँच भिखारी ज़रूर मिल जाएगा।
हुँ।
इन चीज़ों को बदलने के लिए ना NETWORK MARKETING का करना ज़रूरी है। आप लोगों को रोज़गार दे सकते हो। और आज तो हमारी गवर्नमेंट, हमारे प्रधानमंत्री जी चिल्ला चिल्ला करके बता रहे हैं कि भैया स्वरोजगार पर मैं काम करो, स्वरोजगार पर।
हुँ।
और मुझे हमेशा प्राउड होता है बी ए NETWORK MARKETER, और मैं इस काम को करता चला जा रहा हूँ, आगे बढ़ता चला जा रहा हूँ।
अच्छा अ, NETWORK MARKETING में सक्सेस पाने के लिए, सफलता पाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या होना चाहिए एक इंसान के अंदर कि मतलब अगर कोई किसी ने जॉइन किया है तो उसको मतलब अगर सफल होना है इस फ़ील्ड में, इस इंडस्ट्री में, तो उसको उसके अंदर ऐसी कौन-सी कला होनी चाहिए, ऐसा कौन-सा गुण अपने अंदर लाना चाहिए कि वो सफल हो सके इसमें?
कितना ज़बरदस्त सवाल है आपका। NETWORK MARKETING में सक्सेस होने के लिए कौन सा गुण होना चाहिए? आप मुस्कुराएँगे अगर मैं बात करूँ तो। NETWORK MARKETING में सक्सेस होने के लिए ना एक गुण का होना बहुत ज़रूरी है, बेवकूफ़ होना। NETWORK MARKETING करने के लिए किसी भी गुण का होना ज़रूरी नहीं है। यहाँ वो लोग सक्सेस होते हैं अमन जी जो बेवकूफ़ होते हैं, अपना दिमाग नहीं लगाते। जो उनको अपलाइन सही गाइडेंस दिया उस गाइडेंस पे चलना है। अब होता क्या है कि कोई व्यक्ति अपने लाइफ में एक बहुत अच्छा इंजीनियर है, बहुत अच्छा डॉक्टर है, बहुत अच्छा स्टूडेंट रहा है, तो NETWORK MARKETING ज्वाइन किया, अब उसको बोलो आप ऐसे करो, वो अपना ब्रेन लगाता है, इंजीनियर वाला।
हुँ।
इंजीनियर का ब्रेन उसके प्रोजेक्ट में चलेगा लेकिन यहाँ नहीं चलेगा। तो यहाँ सबसे बड़ा जो क्वालिटी होना चाहिए ना, सुनना, करना। यहाँ पर में कहा जाता है लर्न, डू, टीच।
हुँ। हुँ।
सुनो, करो और सिखाओ।
सिखा।
लेकिन लोग क्या करते हैं, फिर से मैं एक कहानी बताना शुरू करूँगा। लोग बोलते हैं सर मैं काम कर रहा हूँ, सारी चीज़ें कर रहा हूँ, लेकिन करते क्या है?
बिल्कुल।
आ, सड़क पर मैं एक व्यक्ति गड्ढा खोद रहा था और दूसरा उसमें मिट्टी डाल रहा था।
हुँ।
वो दोनों अपना अपना काम कर रहे थे। मेरे जैसा एक बेवकूफ़ इंसान वहाँ पर मैं खड़ा होकर के देख रहा था, उससे पूछ रहा था कि भैया क्या कर रहे हो, क्योंकि एक व्यक्ति गड्ढा खोद रहा है, दूसरा उसमें मिट्टी डाल रहा है। तो बार बार देखने के बाद उसने जाकर के पूछा, बोला भैया ये कर क्या रहे हो तुम?
हुँ।
तो बोला, उस दोनों ने बोला कि मैं अपना काम कर रहा हूँ। बोला ये कौन सा काम हो रहा है, जब खोदन भरना ही है तो खोद क्यों रहे हो?
हुँ, हुँ, हुँ।
बोला मेरा दिमाग मत खराब करो, तुम यहाँ से निकलो, मैं हम दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं।
बोला यार ये कौन सा काम हो रहा है।
हुँ।
दो मिनट फिर खड़ा होकर के देखा कि यार कुछ तो हो रहा होगा। फिर और गड्ढा खोद रहा है पहला, दूसरा उसमें मिट्टी डाला, फिर उससे रहा नहीं गया, जा कर के पूछा, बोला भाई साहब बता दो यार तुम कौन सा काम कर रहे हो। बोला देखो बाबूजी, तीन लोगों को टेंडर मिला था, एक को गड्ढा खोदना था, दूसरे को उसमें पौधा डालना था और तीसरे को उसमें मिट्टी डालना था।
हुँ, हुँ।
तो मैं गड्ढा खोद रहा हूँ, ये मिट्टी डाल रहा है और बीच वाला छुट्टी पे है। अब बताइए काम हुआ क्या?
कुछ भी नहीं।
तो सेम चीज़ें हैं, लोग जब आते हैं ना इस इंडस्ट्री में तो अपना पूरा एक्सपीरियंस लेकर के आते हैं और अपना दिमाग लगाते हैं।
हुँ।
इस इंडस्ट्री में सक्सेस होने के लिए दो तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है सर। सबसे पहले तो बेवकूफ़ बन जाइए, बहरा बन जाइए, सुनिए जो बोला जाता है, सिस्टम जो बोलता है, अच्छा अपलाइन जो आपको बोलता है वो करिए। डेली बाकी आ, काम में भी घर से निकलना पड़ता है, प्रत्येक दिन आपको निकलना है, लोगों से मिलना है, शालीनता के साथ आपको अपनी बातें शेयर करनी है। बस यही सक्सेस का पैमाना है। यहाँ हर व्यक्ति सफल है, अंगूठा छाप भी सफल है, एमबीबीएस डॉक्टर भी सफल है। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ सर जो इस इंडस्ट्री में आने से पहले ना उसको आने की ज़रूरत नहीं थी, खरबोपति लोग हैं, लेकिन वो इंडस्ट्री में आए। अगर वो अपना दिमाग यहाँ पर में लगाए होते तो कभी सक्सेस नहीं होते। तो सबसे अच्छा ये है कि इस इंडस्ट्री में आओ, इस इंडस्ट्री को समझो, इसके फॉर्मुलेशन को समझो, इसके सिस्टम को समझो और प्रत्येक दिन घर से निकलो काम करने के लिए। अगर आप प्रत्येक दिन घर से नहीं निकलोगे काम करने के लिए, डेली वर्क नहीं करोगे, तो मैं तो बोलता हूँ आपको अधिकार ही नहीं है इस इंडस्ट्री में भी पैसा कमाने का और दुनिया के किसी भी इंडस्ट्री में नहीं।
हुँ।
तो पहला चीज़, बहरे होकर के सुनो, काम करो, प्रत्येक दिन काम करो जैसे आप बाकी जॉब में करते हो और ये करते चले जाओ, आप सक्सेस हो जाओगे। मीटिंग ट्रेनिंग सेमिनार से कनेक्ट रहो, चीज़ों को सीखो, आपके कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं उसका नॉलेज लो, बस यही चीज़ें हैं सफलता के लिए।
अच्छा इंदर जी अ, जैसे कि अ, मैं देखता हूँ ये अभी कुछ साल पहले जो लॉकडाउन लगा था, कोविड आया था, कई सारे लोग रोड पे आ गए, सारे रोज़गार छिन गए, कई सारी इंडस्ट्री जो कि बंद हो गई, फैक्ट्रियाँ बंद हो गई, कंपनीज़ बंद हो गई, कई सारे लोगों के रोज़गार छिन गए, मतलब सब अपने-अपने जहाँ रहते थे वहाँ से छोड़ के अपने गाँव चले गए, कुछ लोग कुछ और।
जी।
तो इस NETWORK MARKETING में क्या इफ़ेक्ट पड़ा इस कोविड का, लॉकडाउन का, उस 2 साल का, उन 2-3 साल में जो हुआ, उसका इस पे क्या इफ़ेक्ट पड़ा? इसके बारे में बताइए।
बहुत अच्छा सवाल है अमन जी आपका। मैं ऊपर वाले को हमेशा शुक्रिया करता हूँ कि अगर मैं इस इंडस्ट्री में नहीं होता तो कहीं ना कहीं मैं भी उसी भीड़ में शामिल हो जाता, क्योंकि उस टाइम में बहुत सारे लोगों को सुना कि कंपनी ने सैलरी देना बंद कर दिया है, लोगों को निकाल दिया है, वर्क फ्रॉम, कुछ लोग वर्क फ्रॉम होम भी कर रहे थे, लेकिन चीज़ें नहीं बदल रही थी।
मैं जब इस इंडस्ट्री में आया, मैं लॉकडाउन वाले दिन की घटना मैं बता रहा हूँ आपको। सबने थाली वाली बजाया, कोने में जा कर के कोरोना चला जाएगा चला जाएगा। चार दिन के बाद एक महीने का लॉकडाउन हुआ। तो मेरी मैडम आकर के पूछी और बोली कि जॉब तो आपने पहले क्विट कर दिया, ट्यूशन अभी आपका बंद हो जाएगा, खाओगे क्या?
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मुझे ये अनुमान था और जो लोगों से सुना था कि अब नब्बे परसेंट लोग ना ऑनलाइन हो जाएँगे, ऑनलाइन शिफ्ट हो जाएँगे।
हुँ।
उससे पहले मुझे ऑनलाइन का कोई नॉलेज नहीं था, तो हम लोग ऑनलाइन शिफ्ट हो गए। और जिस महीने में लॉकडाउन हुआ था सर, मेरा पेमेंट डबल हो गया था, क्योंकि सब कुछ ऑनलाइन प्रोवाइड होता था, ऑनलाइन प्रोडक्ट चला जाता था।
ओके।
उस टाइम में लोगों ने इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए मल्टीविटामिन्स और यूजना शुरू कर दिया था।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो हमारे पास जो भी प्रोडक्ट्स हैं उसी टाइप के प्रोडक्ट्स थे और घर के यूज के प्रोडक्ट्स थे, सारी चीज़ें हो रही थी। तो मैडम ने फिर मुझे बोला कि इस महीने में आपने बाईस दिन काम किया, अगले महीने क्या करोगे? और मैं आपको बताऊं, जिस महीने में लॉकडाउन लगा था उसके अगले महीने में मेरा इनकम चौगुना था।
हुँ, हुँ, हुँ।
और उसके बाद मैं ट्यूशन जो पढ़ाया करता था, मैं फिर कभी ट्यूशन पे नहीं गया। आप देखेंगे गवर्नमेंट का आप रिपोर्ट निकाल करके देख लीजिए, कोरोना के बाद अगर सबसे ज़्यादा किसी इंडस्ट्री ने ग्रो किया है, सबसे ज़्यादा अगर हिंदुस्तान में कोई इंडस्ट्री टैक्स पे करती है तो NETWORK MARKETING इंडस्ट्री है, डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री है। तो इसका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। और लॉकडाउन के बाद लोगों को एक बात तो समझ में आ गई अमन जी कि भैया अब एक काम से काम नहीं चलने वाला। आप किसी भी बड़े लोगों को आप पलट करके देख लीजिए, हर व्यक्ति दो चार काम कर रहे हैं। मुकेश अंबानी जियो चला रहे हैं ना तो और भी काम कर रहे हैं, भिंडी भी बेच रहे हैं। टाटा अगर ट्रक बना रहा है ना तो नमक भी बना रहा है। और टाटा का ट्रक लॉकडाउन में नहीं बिक रहा था, लेकिन नमक बिक रहा था।
बिल्कुल।
तो डायरेक्ट सेलिंग आपको डेली नीड की चीज़ों के ऊपर में वर्क करवाता है। डेली जो ज़रूरत की चीज़ें हैं और डेली ज़रूरत की चीज़ें लोगों ने लॉकडाउन में भी नहीं बंद किया था। साबुन से हाथ धो ही रहे थे, सैनिटाइज़र लगा ही रहे थे, खाना खा ही रहे थे और हमारा इनकम डबल ट्रिपल चौपल होता चला जा रहा था। तो आ, कोरोना के बाद हमारे बिजनेस में बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ आया है।
अच्छा इंदर जी, जैसे कि अ, कोई एक नॉर्मल इंसान कोई जॉब करता है, 8 घंटे देता है अपना, उसके बाद फिर वो जो भी जो भी सैलरी मिलती है वो उस वो कमाता है वो। और NETWORK MARKETING में इसमें भी टाइम देना पड़ता होगा, तो इसमें टाइम मैनेजमेंट का कुछ बताइए कि कितना टाइम देना पड़ता है जिसके बाद हम इतनी इनकम जनरेट कर सकते हैं, या फिर अ, टाइम का इसमें कुछ अ, वो ऐसा कुछ सिनेरियो नहीं है कि टाइम का इस इतना देना पड़ेगा, इतना नहीं देना पड़ेगा। टाइम के बारे में बताइए।
इस इंडस्ट्री की सबसे बड़ी खासियत यह है अमन जी कि आप अपने बचे हुए टाइम का इस्तेमाल करके अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकते हो। जब मैं आया था तो साढ़े छः से साढ़े दस था, मेरे पास कोई टाइम नहीं था।
हुँ। हुँ।
लेकिन मैंने उसमें एक दो घंटे की कटौती की और उसी टाइम में जा कर के लोगों को बताता था।
हुँ, हुँ, हुँ।
एक दो लोगों को आप प्रत्येक दिन बताते चले जाइए, तो टाइम का इसमें कोई परफेक्ट सिनेरियो नहीं है।
हुँ।
आप चाहे तो बचे हुए टाइम का इस्तेमाल करके एक घंटा, और हर व्यक्ति के पास वो टाइम है।
हुँ, हुँ, हुँ।
आठ घंटे का जॉब करते हो, दस घंटे का जॉब करता है, कोई बच्चा पढ़ाई करता है तो पूरा दिन पढ़ाई नहीं करता है, कोई डॉक्टर प्रैक्टिस करता है तो पूरा दिन प्रैक्टिस नहीं करता है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
सबके पास टाइम है, सबके पास ऊपर वाले ने चौबीस घंटा दिया है।
हुँ, हुँ, हुँ।
चौबीस घंटा एक सेकंड किसी के पास में नहीं है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो आठ से दस घंटा आप टाइम देते हुए भी इसके अंदर में अपना फ्यूचर बना सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम क्या है पता है आज के यंग जनरेशन की, वो रील पे पूरा टाइम गुजारेंगे और Facebook का बेसमेंट आज तक मैं भी ढूंढ रहा हूँ, मुझे नहीं मिला। एक बार अगर आप चले गए ना, स्क्रॉल करना शुरू कीजिए instagram पर में, उसका बेसमेंट नहीं मिलता है और वो आपके माइंड को पढ़ता है।
हुँ।
अगर आप पाँच मिनट के लिए गए, फिर आप स्क्रॉल करते रहिए, पूरा रात निकल जा रहा है, पूरा दिन निकल जा रहा है, पता ही नहीं। तो सोशल मीडिया जितना हमारे लिए हेल्पफुल है ना, उतना हमारे लिए नुकसानदायक भी है। लेकिन हर व्यक्ति अगर अपने टाइम की कदर करे, एक घंटा, आधा घंटा, डेढ़ घंटा, हफ्ते का एक दिन, हफ्ते का दो दिन, कुछ भी नहीं होता है। तो मैं अगर बात करूं, मैं संडे को संडे को पूरा दिन देता था, जबकि संडे को क्या ऑप्शन था, मैं आराम से सो सकता था, क्रिकेट मैच देख सकता था। मैं बहुत बड़ा क्रिकेट लवर हूँ। जिस दिन इंडिया का मैच होता था ना, मैं जॉब से छुट्टी लेकर के एकदम पूरा चिप्स कुरकुरे एकदम सारा सब कुछ सामने में रख करके बैठ जाता था।
हुँ, हुँ, हुँ।
और जब हारती थी ना इंडिया, तो फिर बच्चा बुरा लगता था, भी, भी बुरा लगता था। लेकिन पिछले सात साल के सफ़र में मैंने इक्का दुक्का मैच ही देखा होगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो आदमी अपने बचे हुए समय का इस्तेमाल करके यहाँ पर मैं बड़ा काम कर सकता है, अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकता है। और जब आप पहले वाले इनकम को क्रॉस कर जाए, फिर आप आराम से कीजिए इसमें काम, कोई दिक्कत नहीं, फिर आपके पास टाइम ही टाइम है। तो मैंने भी ऐसे ही किया है और जो लोग मुझे सुन रहे हैं उनके लिए भी मैं सजेस्ट करूंगा कि भैया इस इंडस्ट्री में ना फ्यूचर बनाने के लिए स्पेसिफिक टाइम पे ऑफिस नहीं निकलना होता है। और आप जब लोगों से मिलोगे ना, तो आप भी तो उसी टाइम पे मिलोगे ना जब उसके पास टाइम होता है। तो लोगों के पास टाइम कब है सर?
हुँ, हुँ, हुँ।
शाम को आएगा पाँच, साढ़े पाँच बजे, छः बजे, सात बजे तक घर में इंटर करेगा कोई जॉब करने वाला।
हुँ, हुँ, हुँ।
आप भी उसी टाइम में आओगे और लोगों से मिलना है तो आप उसी टाइम में मिलोगे ना।
बिल्कुल।
तो अगर कोई बोलता है कि मेरे पास टाइम नहीं है ना, तो ये उसके कोरे बहाने हैं।
हुँ।
आप आराम से अपने बचे हुए समय का इस्तेमाल कीजिए और फ्यूचर ब्राइट कर सकते हैं।
हुँ। बिल्कुल।
अच्छा हाँ, इसमें कैरेक्टर कितना मैटर करता है? आपका चरित्र मतलब आपका अ, लोग आप पे भरोसा कैसे करें, विश्वास कैसे करें? आप आप किसी और के लिए अनजान हैं, कोई जानता नहीं है आपको, किसी अपलाइन ने आपको जॉइन करा दिया या फिर किसी और के ज़रिए से वो जॉइन हो गया, फिर आपकी टीम में आ गया वो फिर। तो फिर उनका विश्वास कैसे जीता जा सकता है? उनसे उनसे कैसे अच्छा कनेक्शन बनाया जा सकता है?
बहुत प्यारा सवाल है सर। सिर्फ इसी इंडस्ट्री में नहीं, दुनिया के किसी भी इंडस्ट्री में अगर आप सक्सेस होना चाहते हो ना, तो आपका चरित्र बहुत अच्छा रोल निभाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
आपका नेचर, आपने बचपन से सुना होगा कि इंसान का नेचर और सिग्नेचर कभी नहीं बदलता है, लेकिन ये इंडस्ट्री आपके नेचर को चेंज कर देती है।
क्यों?
कैसे करती? आप अच्छे लोगों के संपर्क में रहते हो।
हुँ।
सौ चोर के बीच में अगर आप एक साधु को रख दो, वो भी चोर नेचर का हो जाएगा। लेकिन अगर सौ साधु के बीच में अगर आप एक चोर को रखो तो उसका भी नेचर धीरे धीरे बदलने लगता है।
बदलने लगे।
तो इस इंडस्ट्री में जब लोग आते हैं, उस माहौल को देखते हैं, सक्सेस लोगों से मिलते हैं, तो धीरे धीरे इनका नेचर चेंज होता जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
और ये जो बिजनेस है ना, ये कंप्लीट पारिवारिक बिजनेस है और मेरा बड़ा फेमस सा लाइन है। मैं हमेशा बोलता हूँ ट्रेनिंग में कि आप किसी के घर में जाते हो तो उसकी माँ बहन बेटियाँ बैठी होती है वहाँ पे, और अगर आपके नीयत में खोट है तो संस्कृत में एक श्लोक मैं छोटा सा अपने ही लिख टूटी फूटी भाषा में लिखा हूँ, लत्तम जुत्तम अति उत्तम।
<laughs>
अगर आपका नेचर सही नहीं है ना, तो आपका हुलिया भी बिगड़ सकता है। तो इस इंडस्ट्री में जो सक्सेस होना है ना, तो उसके लिए सबसे जो ज़्यादा चीज़ ज़रूरी है ना, बाकी चीज़ें तो आ जाएगी सर, नीयत आपका साफ होना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन लोग जाते किस नीयत से? लेने वाले नीयत से, देने वाले नेचर से आप चाहिए।
हुँ।
अगर आप किसी को देने वाले नेचर से जाओगे ना, इंसान आप पे भरोसा करेगा। मुझे सड़कों पे लोग मिलते, बात करते हुए मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, लोग खुद नंबर दे करके चले जाते हैं अमन जी, खुद।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
अभी मुझे एक आ, तीन दिन पहले एक मैडम मिली, और आपके नीयत से, बातों से पता चल जाता है कि आप सच्चे हैं या आप फेक नज़र वाले हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
आंखें आपकी बता देती है। अब उसने मुझसे समय पूछा, अब आप एक बार मुझसे समय पूछिए, मैं आपको बताता हूँ मैंने कैसे उन्होंने नंबर दिया।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
आप एक बार समय पूछिए।
हाँ, Okay, okay. अच्छा भैया टाइम क्या हुआ है?
सर एक बजकर के तीस मिनट हो रहा है, बताइए क्या मैं आपकी और सेवा कर सकता हूँ? बहन जी ने सेम पूछा, मैं अपने घड़ी के तरफ देख रहा हूँ और मैंने बहन जी बारह बजकर के चालीस मिनट हो गए, बताइए और कोई सेवा कर सकता हूँ?
She was completely shocked. उसने पलट करके देखा, आज तक ऐसा कोई रिएक्ट नहीं किया। उसने पूछा भैया आप क्या करते हो?
हुँ, हुँ, हुँ।
मैंने कुछ नहीं बोला, मैंने अपने पॉकेट से कार्ड निकाला, मैं बोला बहन जी ये मेरा कार्ड पकड़ लीजिए, मैं न्यूट्रिशन एक्सपर्ट के रूप में काम करता हूँ, ये मैं लोगों को हेल्थ इश्यूज से मुक्ति दिलाता हूँ बिना एक रुपये का मेडिसिन यूज किए हुए।
हुँ, हुँ, हुँ।
बोला बहुत अच्छा काम करते हो भैया।
हुँ, हुँ।
तो आपका नज़रिया बहुत काम करता है सर, आपका व्यवहार बहुत अच्छा काम करता है।
बिल्कुल।
और वही आप देखो लोगों को क्या हालत है आज की डेट में।
हुँ।
तो इस इंडस्ट्री में अगर आपको सक्सेस होना है ना, तो सबसे पहला चीज़ जो चेंज करना है वो आपका नीयत।
नियत।
अगर आपका नीयत पाक साफ है तो इस इंडस्ट्री में आपको आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता।
हुँ, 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 हुँ।
तो ये चीज़ें हैं।
ओके। अच्छा जैसा सर अभी आपने बताया कि अ, ये न्यूट्रिशन एक्सपर्ट के रूप में भी आप काम करते हैं, क्योंकि अ, बिना मेडिसिन के लोगों में अ अ, इस चीज़ के बारे में बताना, तो ये कैसे करते हैं?
यस,
क्योंकि आज मैं देखता हूँ लोग बहुत परेशान हैं, कोई ना कोई बीमारी है लोगों को, कोई ना कोई डिज़ीज़ हर किसी को है। थोड़ी-थोड़ी, छोटी-छोटी बीमारियाँ तो सबको ही हैं और नहीं भी हैं तो वो डिप्रेशन का शिकार हैं कोई ना कोई, कोई ना कोई अ, घर की जो समस्या है उनकी वजह से जूझ रहा है। हर इंसान परेशान है। तो ये कैसे करते हैं आप जो बता रहे हैं?
बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल है सर। जब मैं इस इंडस्ट्री में आया तो इस इंडस्ट्री के लिए बच्चा था।
हुँ।
मैंने इसके प्रोडक्ट इस्तेमाल किए, उसके रिजल्ट देखे, मुझे अच्छा लगा। फिर मैं जब लोगों को बताने जाता था तो कुछ लोगों को सूट करता था, कुछ लोगों को सूट नहीं करता था।
ओके।
तो मुझे लगा कि यार इसके बारे में कंप्लीट नॉलेज लेना चाहिए।
हुँ, हुँ।
तो मैंने इसके अंदर में डिप्लोमा किया एज ए न्यूट्रिशनिस्ट किया।
ओके।
उसके बाद मैं जब लोगों को जा कर के बताता हूँ तो मैं देखता हूँ लोगों के लाइफ में चैलेंज बहुत है सर, बीमारियाँ बहुत है और उसका कारण वो खुद है।
हुँ, हुँ।
उसने एक ऐसे लाइफ स्टाइल को फॉलो कर लिया, जैसे मैं एक उदाहरण दूं आपको, ये हमारा क्या है सर, पेट।
हुँ।
मैं इसको डस्टबिन बोलता हूँ। आप देखेंगे आज लोगों बीमारियों का सबसे बड़ा कारण पेट ही है।
हुँ, बिल्कुल, यहीं से ये सारी बीमारियाँ यहीं से जन्म लेती हैं जो भी है।
और वो करता क्या है, हर चीज़ के लिए टाइम निर्धारित है, प्रॉपर आपको खाने के बीच में गैप देना चाहिए, जहाँ जो मिला।
हुँ। हुँ।
और आज पैकेट वाली चीज़ें मार्केट में हर जगह, उसके बाद एनर्जी ड्रिंक जो बीस-बीस रुपये में अवेलेबल है, लोगों को पता ही नहीं है कि जब आप एक एनर्जी ड्रिंक पी लेते हो ना तो आपने 800 ग्राम चीनी अपने बॉडी में डाल ली।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो लोगों ने अपना बीमारी खुद ही बना रखा है। मैं जब लोगों के पास में जाता हूँ, मैं उसको बताता हूँ कि सुबह आप उठिए, ये काम कीजिए, ऐसे बैठ करके आपको पानी पीना है, नाश्ते में आपको ये लेना है। आज सुबह उठते ही सबसे पहला चीज़ क्या डिमांड होता है, चाय।
हुँ, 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 हुँ। बिल्कुल, ये तो हर हर घर में है, हर दूसरे घर में तो है ही।
और मैंने ये आइडिया कहाँ से लिया, ये मैं आपको बताऊँ, मैं क्यों गया न्यूट्रिशन एक्सपर्ट बनने के लिए, उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा। मैं एक घर में गया था सुबह सुबह, उसका बच्चा सो रहा था।
हुँ। हुँ।
हम लोग बात करें तो बच्चा मुंह खोला और मुंह खोलते मतलब सो करके उठा, उसका 4-5 साल का बच्चा, और सीधा रोना शुरू किया जोर जोर से, हाँ हाँ। मैं बोला यार क्या हो गया उसको? उसकी मम्मी आकर के पूछ रही बेटा क्या हुआ? बोला चाय पीऊंगा। उसके मम्मी ने उसको पूरा कटोरा में भगोना में बना करके चाय दी। देखिएगा बीमारियां कहाँ से शुरू होती है। चाय पिया वो बच्चा, एक गिलास पूरा चाय पीने के बाद फिर रोना शुरू कर दिया उसने, फिर जोर जोर से चिल्ला रहा।
हुँ।
मम्मी पूछी अब क्या हुआ? बोला और पीऊंगा। पूरा डस्टबिन बना रखा है हमने इसको। जब जो चीज़ जहाँ मिल जाए ना तुरंत लोग डाल देता, और डस्टबिन में भी वही होता है, कचरा डालते रहते हैं, ना सुबह देखते हैं, ना दोपहर देखते हैं, ना शाम देखते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
जबकि प्रॉपर खाने के अंदर में 12 घंटे का प्रॉपर गैप ज़रूर होना चाहिए। तो मैं लोगों को जा कर के यही बताता हूँ कि सुबह में आपको ये आपका डाइट प्लान लेना है, उसके साथ प्रॉपर न्यूट्रिशन, आपका जो बॉडी के अंदर में जो भी चीज़ें हैं प्रॉपर विटामिन्स चाहिए, मिनरल्स चाहिए, प्रोटीन्स चाहिए, वो सारी चीज़ें उसको मैं बताता हूँ। उसके बाद प्रॉपर स्लीप चाहिए।
हुँ।
लोग आज सोते नहीं हैं टाइम से।
सोते नहीं हैं, बिल्कुल।
आप देखिए ना, खास करके आप अगर कॉल सेंटर में देखोगे तो रात दिन का जॉब है, रात सोने के लिए बना है।
हुँ। हुँ।
छः से सात घंटे की स्लीप ज़रूरी है।
बिल्कुल।
तो लोगों ने अपना, और मैं जो चीज़ें बताता हूँ उसमें एक भी मेडिसिन की बात नहीं होती, मैं कोई मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करवाता हूँ। आज आप देखिए हर तीस कदम पर मैं आपको हॉस्पिटल मिल जाएगा।
हुँ।
और एक पेन किलर टैबलेट जब आप यूज़ करते हैं तो आप कितना बड़ा बीमारी को बुलावा देते हैं आपको पता नहीं है। तो मैं उनको हैबिट चेंज करवा देता हूँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
सुबह उठो, पाँच मिनट का एक्सरसाइज करो, बैठ उकड़ू बैठ करके पानी पियो, खाना खाने से आधा घंटा पहले पानी पी लो, आधा घंटा बाद में पानी पियो, खाना खाने के बाद ऐसे बैठ जाओ। ये सब चीज़ें छः से सात घंटे का प्रॉपर गैप फॉलो करो आप, खाने जब मर्जी हो डालते मत चले जाओ।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और ये सब चीज़ें करवाता चला जाता हूँ, लोगों की ज़िंदगी में वैल्यू ऐड होता चला जाता है। लोग मेडिसिन फ्री, आज बीपी, शुगर, थायराइड, माइग्रेन एंड ऐसी मतलब इतनी सारी चीज़ें हैं ना। आ, सबसे महिलाओं के लिए तो और ज़्यादा दिक्कत है। आप देखेंगे बैक पेन, हेड पेन, घुटनों में पेन, ये सारी चीज़ें क्यों? और सबसे ज़्यादा जो आज हमारे घर के अंदर में तीन चीज़ें जो है ना, उसने पूरा लाइफ स्टाइल ख़राब कर रखा है। सफ़ेद नमक,
ओके, अच्छा।
सफ़ेद नाम की जितनी भी चीज़ें ना, मैदा और रिफाइंड, बेड़ा रिफाइंड रिफाइंड ऑयल, बेड़ा गर्क कर रखा है।
हुँ। तीसर तीसरा रिफाइन? ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
ये तीन चीज़ों को आप अपने किचन से साइड कर दीजिए, चीज़ें बदल जाएगी। चीनी,
हुँ, हुँ, हुँ।
तो जब मैं ये न्यूट्रिशन एक्सपर्ट बना, मैंने चीज़ों को सीखी, तो मैंने देखा कि भैया इसका ऑप्शनल तो है मार्केट के अंदर में, आप चीनी ना खा करके बूरा खाओ, खांड खाओ, गुड़ खाओ, बेटर ऑप्शन है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
आप मैदा मत खाओ, गेहूं खा रहे हो आप खाओ, उसमें कुछ अनाज मिक्स करो, थोड़ा चना मिक्स कर लो,
हुँ। हुँ।
ये सारी चीज़ें हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
उसके बाद आपका सफ़ेद नमक जो हम इस्तेमाल करते हैं, सें सेंधा नमक इस्तेमाल कर लो, उसी दुकान पर में आपको सेंधा नमक भी मिलता है।
हुँ, वही हर घर में तो वही है। सें सेंधा नमक जो काला नमक होता है वो? नहीं।
हाँ, व्हाइट में भी आता है, ब्लैक में भी आता है।
अच्छा।
आप तीस से पैंतीस रुपये में आपको नॉर्मल नमक मिल जाएगा, पचास पचपन का आपको सेंधा नमक मिल जाएगा।
हुँ, हुँ। अच्छा।
रिजल्ट में डबल का फायदा है। रात में चना डाल दो थोड़ा फूलने के लिए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आज लोगों का लाइफ स्टाइल सुबह का ब्रेकफास्ट नील है भाग दौड़ में, जबकि कहावत क्या है, सुबह का खाना ठोक करके, दोपहर का खाना रोक करके और शाम को लिटिल बिट।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
लेकिन अब क्या हो गया, रात का खाना ठोक के,
<laughs>
दोपहर का थोड़ा बहुत और सुबह का तो बिल्कुल नील बट्टे सन्नाटा।
हुँ, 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 हुँ।
तो जब आप लोगों के लाइफ में वैल्यू ऐड करते हो, फ्री में चीज़ें बताते हो, तो चीज़ें बदलती चली जाती है। और ये सब भी मुझे NETWORK MARKETING ने ही दिया है। मैं यहीं आकर के ये सब चीज़ें सीखा।
बिल्कुल। ये सारी चीज़ें, बिल्कुल। अच्छा इंदर जी, जैसे कि आपने बताया ये इतनी अच्छी इंडस्ट्री है, इतना ज़्यादा उम, बेनिफिशियल है लोगों के लिए, काफ़ी ज़्यादा लोगों की अ, फ्यूचर बने हुए हैं इससे। अ, तो फिर लोग मैं कई लोगों को देखता हूँ इससे छोड़ के क्यों चले जाते हैं? कई अच्छे-अच्छे लीडर हैं जिन्होंने अच्छी अपनी टीम बनाई, फिर बाद में छोड़ दिया उन्होंने, किसी और इंडस्ट्री में चले गए या फिर ये बिल्कुल इंडस्ट्री ही छोड़ दी। तो ऐसा क्यों करते हैं? जब इतना अच्छा उनको अ, मिलता है सब कुछ यहाँ से, फिर क्यों छोड़ के जाते हैं?
अमन जी, आ, हर इंडस्ट्री में टाइम लगता है सक्सेस होने में।
हुँ।
इस इंडस्ट्री में जब लोग आते हैं, लीडर रातों रात नहीं बनता, उसे बनने में समय लगता है।
हुँ। समय लगता है।
लेकिन लोग क्या करते हैं, एक साल दो साल फुल एनर्जी के साथ काम किया, उसके बाद उनको लगता है कि अब तो बस हो गया, अब मैं रिटायरमेंट ले लूँ, हमारे द्वारा जो लाए गए लोग हैं ना वो काम करें, मैं बैठ करके मस्ती लूँ।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो ऐसा कहीं भी नहीं चलता है। इस इंडस्ट्री में जो लोग छोड़ करके जा रहे हैं, एक साल दो साल मैक्सिमम आप देखेंगे दो साल तीन साल लोगों ने काम किया, क्विट कर गया, क्योंकि उनको लगता है कि भैया ओवरनाइट सक्सेस मिल जाए, एकदम रातों रात सफलता मिल जाए।
हुँ, हुँ, हुँ।
वो किसी भी इंडस्ट्री में नहीं होता है। एक सिंपल ग्रेजुएशन करने में तीन साल लगता है, उसके बाद इंसान दस हज़ार का भी इंसान नहीं है।
हुँ। बिल्कुल।
आप कोई भी बड़ा पैसा, यहाँ लोग लाखों करोड़ों के सपने लेकर के आते हैं।
हुँ।
आज हिंदुस्तान की एवरेज इनकम जो है ना बारह हज़ार रुपये है, ओनली ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़।
बताइए।
एक अरब बयालीस करोड़ लोग हैं हिंदुस्तान के अंदर में।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
इतनी मारामारी है बेरोजगारी की। लोग क्या करते, आया, हमने आज ज्वाइन किया, फॉर्म भरा, दो महीना चार महीना छः महीना देखेंगे, सक्सेस हो गया तो ठीक, नहीं तो बाय बाय।
हुँ।
मैं आज तक किसी भी ऐसे लीडर को नहीं जानता हूँ जो डायरेक्ट सेलिंग में दिल से पाँच साल काम किया हो, बेशक उसने पार्ट टाइम में किया हो।
हुँ।
हंड्रेड परसेंट वो सक्सेस होगा। तो जो लोग चले जा रहे हैं, मैं आपको एक छोटा सा स्टोरी सुनाता हूँ, वो लोग करते क्या है ये समझिएगा। उनको सर सर का हलवाना पसंद है। आए सर नमस्ते सर, चाय पीजिए सर, समोसा खाइए, हम खुश हैं, हम सर बन गए, अरे बाप रे बाप हमारे जैसा लीडर नहीं। जबकि लीडर का मतलब होता है धूप में पसीने में लीड बाय फ्रंट काम करना, प्रत्येक दिन काम करना पड़ता है। लोगों के मन में एक धारणा क्या है कि भैया हम तो एक साल दो साल में टीम बना लेंगे फिर बैठ करके खाएंगे।
हुँ।
ऐसा नहीं चलता है, कहीं नहीं चलता है, आपको काम करना ही होता है।
हुँ, हुँ, हुँ। काम करना होता है।
एक लड़का चाय पी रहा था,
हुँ।
एक लड़की का फोन आया उसके पास में, बोला हेलो, बोला हाँ जी क्या कर रहे हो? बोला चाय पी रहा हूँ। अब उस लड़की ने पूछा अगर मैं आपके साथ होती तो क्या करते? वो व्यक्ति ने बोला दो कप चाय बनाते हो फिर हम दोनों मिल करके चाय पीते। बोला सोचो अगर चाय पत्ती नहीं होती आपके घर में फिर क्या करते? बोला पड़ोसी के घर जाते, चाय पत्ती मांग करके लेके आते, चाय बनाते, फिर हम दोनों पीते। फिर उस लड़की ने बोला फोन पे कि सोचो कि अगर पड़ोसी के घर में कोई नहीं होता, चाय पत्ती खत्म होती तो क्या करते?
हुँ।
बोला फिर दुकान जाते, दुकान से चाय पत्ती लाते, फिर दो कप चाय बनाते, फिर हम दोनों पीते। उस लड़की ने गुस्से में बोला तेरा कुछ नहीं हो सकता कालिया। तो आज जो लीडर एक साल दो साल के बाद क्विट कर रहे हैं ना, वो यही काम कर रहे हैं, घर से निकलना नहीं है, काम करना नहीं है, टीम से मिलनी नहीं है, डेवलप करना नहीं है। सर आज से पाँच साल पहले के NETWORK MARKETING में और आज के NETWORK MARKETING में जमीन आसमान का फर्क है। सोशल मीडिया का दौर है, आप घर बैठ करके ऑनलाइन सैकड़ों ज्वाइनिंग करवा सकते हो, लेकिन आपको अपने आप को डेवलप करना नहीं है, बदलना नहीं है।
हुँ।
सबसे बड़ी बात है कि टाइम के हिसाब से खुद को बदलना पड़ता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
नोकिया मोबाइल पूरी दुनिया में फेमस थी, एच एम टी घड़ी जिसके बिना बिटिया की शादी नहीं होती थी, कहीं है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। नहीं है।
खुद को नहीं बदला, आउट हो गए मार्केट से।
हुँ। बिल्कुल।
तो आज जो लीडर आपको आउट होते हुए दिख रहे हैं ना, वो बदलाव के दौर से नहीं गुजरना चाहते हैं, और बदलने में ना बहुत कष्ट होता है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
बाज के बारे में सुना होगा आपने।
बिल्कुल।
बाज एवरेज उम्र अगर मैं बताऊं तो उसकी एवरेज उम्र पचास साल होती है।
अच्छा, हुँ।
बाज जब तीस साल का होता है ना तो उसके नाखून बड़े बड़े हो जाते हैं, उसका पंख बुरी तरीके से वो बहुत बुरे कंडीशन में हो जाता है, क्योंकि बुढ़ापे की तरफ। अब वो उड़ उड़ करके शिकार नहीं कर सकता क्योंकि उसके नाखून बड़े हो गए, उसकी चोंच बिल्कुल एकदम वो खाने के लायक नहीं बची है। पता है बाज क्या करता है?
हुँ।
उसके पास दो ऑप्शन होता है, या तो वो उसी कंडीशन में मर जाए, ख़त्म हो जाए, या दूसरा कंडीशन होता है पुनर्जन्म।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो बाज क्या करता है, एक ऐसी जगह को ढूंढता है, पहाड़ के कोने को, वहाँ पर में जाता है, पत्थर पे मार मार करके अपनी चोंच तोड़ लेता है, अपने पैर के सारे नाखून तोड़ ले, लेता है, फिर पूरा पंख तोड़ लेता है, और फिर डेढ़ महीने से दो महीने का वो कष्ट झेलता है, फिर उसको नया चोंच मिलता है, नया पैर मिलता है, और फिर वो लंबी उड़ान पे निकलता है।
हुँ। हुँ।
तो आज के लीडर के लिए मेरा यही कहना है कि भैया अगर दो साल तीन साल के बाद तुम घर में बैठ रहे हो, खुद को बदलने की कोशिश नहीं कर रहे हो ना, तो ये इंडस्ट्री तेरे लायक है नहीं और कभी होगा नहीं।
हुँ, हुँ, हुँ।
याद रखना, जब 10 साल 20 साल के बाद अगर तुम्हारे पड़ोस में कोई जैक्वार, कोई मर्सडीज, कोई बीएमडब्ल्यू लेकर के आएगा, तब तुम्हारे बच्चे पूछेंगे कि पापा आपने भी NETWORK MARKETING ज्वाइन किया था ना, तो आप क्या जवाब होगा आपके पास? बेटा हमने भी ज्वाइन किया था, तीन साल के बाद हमने छोड़ दिया। और आपके बच्चे बोलेंगे कि इससे अच्छा होता कि आप पापा नहीं पापी होते।
हुँ।
सिंपल सा फंडा है सर, हर इंडस्ट्री के अंदर में। मैं आपको अमन जी एक सवाल पूछना चाहूँगा।
हुँ, हुँ।
एक लड़का बहुत तेज था पढ़ने में, एमबीबीएस डॉक्टर बन करके आया, पूरे कॉलेज में टॉप किया, सारी चीज़ें की, आज उसका पहला ऑपरेशन है, फर्स्ट कॉलेज से टॉप करके निकला है, सम्मानित भी है, नॉलेज भी पूरा है, और आज उसका पहला ऑपरेशन है, और आपके किसी पेशेंट को वही ऑपरेशन करेगा, करवाना पसंद करोगे आप उससे ऑपरेशन?
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। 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 काफ़ी नर्वस होंगी, डर लगेगा।
क्योंकि पहला ऑपरेशन है उसका।
पहला ऑपरेशन है, बिल्कुल।
और लेकिन वही एक बूढ़ा डॉक्टर है जिसको तीस साल का एक्सपीरियंस है, चश्मा यहाँ आ रहा है, उससे ऑपरेशन करवाना है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। क्योंकि भरोसा है उस पे, क्योंकि उसका अनुभव है 30 साल का।
सेम चीज़ है। तो आज जो लोग ज्वाइन कर रहे हैं ना, उनको लगता है कि भैया एकदम रातों रात सक्सेस हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है।
हुँ, हुँ।
ये इंडस्ट्री है सर, इस इंडस्ट्री में मुझे सात साल हो गया, तीन साल तो समझने में लग जाता है ये है कौन सी बला।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो महीने का डेढ़ करोड़ रुपया कमाता है और बोलता है मैं अभी सीख रहा हूँ। मैं शॉक्ड हो जाता हूँ, हमारी तो कोई बिसात ही नहीं है, हमने तो कुछ नहीं, ये भी नहीं सीखा है।
हुँ, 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 हुँ।
और पता है गवर्नमेंट क्या बोलती है? अभी हिंदुस्तान में NETWORK MARKETING का प्लेन जो है ना, वो रनवे पे है, अभी लैंड नहीं किया है।
तब लोग डेढ़ करोड़, एक करोड़ लोग कमा रहे हैं। और पैसा तो एक अलग चीज़ है, आप इंड-, हर इंडस्ट्री में पैसा कमा सकते हो।
हुँ, हुँ।
यहाँ आपको लीडरशिप आती है, पब्लिक स्पीकिंग आती है, आप कपड़ा पहनने का तरीका सीखते हो, चलने का तरीका सीखते हो, बोलने का तरीका सीखते हो, कैरेक्टर सीखते हो, सारी चीज़ें सीखते हो। और लोगों को लगता है कि ये सारी चीज़ें रातों रात हो जाए। इस इंडस्ट्री में भी टाइम देना पड़ता है, सीखना पड़ता है, खुद को डेवलप करना पड़ता है, कष्ट सहना पड़ता है।
हुँ।
मैं पहली बार, आज आप मुझे सूट बूट में देख रहे होंगे, ये मेरा असली चोला नहीं है। मैं जब पहली बार इस इंडस्ट्री में आया, एक टाइटल को अचीव किया, तो मैंने अपने मैडम को बोला मेरा सूट कहाँ है?
हुँ।
बोला आपने कभी सूट पहनी है? मैं बोला शादी में पहना था, वही वाला निकाल दो।
हुँ।
वो पता नहीं कहाँ कहाँ से निकाली, पैंट छोटा हो चुका था सूट। मैं देखा, मैं बोला यार आधी ज़िंदगी तो हमने ऐसे ही बर्बाद कर दी। तो ये चीज़ें यहाँ आकर के आप डेवलप करते हो, अपने आप को ग्रो करते हो, तब आप सक्सेस की तरफ जाते हो। और सफलता पे उसी का अधिकार होता है जो वाकई में अपने आप को डेवलप करता है।
हुँ।
तो हर इंडस्ट्री में है, और यहाँ भी जो लोग छोड़ करके जा रहे हैं, मैं तो एक ही बात कहूँगा ऊपर वाले को कि इन सबको सद्बुद्धि दो कि ये टिके,
हुँ, हुँ, हुँ।
बस यही है।
हुँ। अच्छा अ, जैसे कि मैं देखता हूँ अ, आप अपने बच्चों का फ्यूचर देखते हैं इस NETWORK MARKETING में या फिर आप चाहेंगे कि मतलब वो किसी और फ़ील्ड में जाएँ?
आ,
बच्चों का मतलब लगता है क्योंकि अ, हर कोई सोचता है कि हमसे बेहतर बने हमारा बच्चा, जो भी है हम जो भी कर रहे हैं, अगर हम ₹1 कमा रहे हैं तो बच्चा हमारा 10 कमाए, लाख गुना बेहतर हो, हमसे ज़्यादा नाम हो उसका। तो आप चाहते हैं कि वो भी NETWORK MARKETING में आएँ आपके बच्चे या फिर कोई और ही जो उनका मन करे वो?
उनका डिसीजन है, ये तो है ही उनके लिए।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
अगर हमने कर लिया है तो ये बिज़नेस सात पीढ़ियों का बिजनेस है, ये उनके लिए एक बोनस है।
ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन बच्चे जिस भी फील्ड में जाना चाहे, मेरा बेटा चाहता है कि मैं फुटबॉलर बनूं, मेरी बेटी चाहती है कि मैं यूपीएससी कंप्लीट करूं,
हुँ, हुँ, हुँ। ओके। हुँ, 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 हुँ।
तो मैं उसको फोर्स नहीं कर सकता। वो हर बच्चे का अपना अधिकार है, उसको जिसमें अच्छा लगे उसमें जा कर के अपना फ्यूचर बना सकती है।
हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
डायरेक्ट सेलिंग अगर आपके पास में बहुत सारे ऑप्शंस में से कोई ऑप्शंस नहीं है तो ये आपके पास एक ऑप्शन है।
हुँ।
किसी वजह से आप अच्छे तरीके से पढ़ नहीं पाए, बहुत बड़ा बिजनेस इसलिए नहीं खड़ा पाए कि हम गरीब गरीब परिवार में जन्मे, उतनी पूंजी नहीं थी, बहुत ज़्यादा हमको डेवलप करने का मौका नहीं मिला, तो ये इंडस्ट्री मौका दे देती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन बच्चे को अपना अधिकार है अपना फ्यूचर सेलेक्ट करने का, अपनी चीज़ों को कहने का, आगे बढ़ने का।
क्या NETWORK MARKETING एक इंसान को एक बेहतर इंसान बना सकती है? क्योंकि हर इंसान उम, खुद में मतलब ठीक है, लेकिन खुद में इम्प्रूव कर सकता है NETWORK MARKETING जॉइन करने के बाद?
बिल्कुल कर सकता है सर।
किस तरीके से?
मैं आपको अपनी अगर बात बताऊँ तो मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
छः साल पहले की अगर मैं घटना है, मैं जब शुरू में जाता था, किसी को प्लान दिखाता था, मैं अच्छे प्रोडक्ट दिखाता था, वो सामने वाला मना करता था, मेरा दोनों आँख लाल हो जाता था। मुझे मन करता था कि मैं उसको पटक पटक के मारूं। मुझे आप चार लोगों के भीड़ में छोड़ नहीं सकते थे। सामने वाला का टोन अगर है हो गया तो ऑटोमेटिक आप देखेंगे मार्केट में।
बिल्कुल।
ये सब कुछ मुझे NETWORK MARKETING ने ही दिया।
हुँ, हुँ।
आज मैं खुद को चेंज कर पाया हूँ, टीम को लीड कर पाता हूँ, प्यार कर रहे हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है। आप बाकी किसी एक फील्ड में चले जाओ, कोई भी फील्ड, फील्ड कोई भी ख़राब नहीं है, हर फील्ड अच्छा है।
हुँ, हुँ, हुँ।
मैं तो ये कह रहा हूँ कि जिस चीज़ से आपका पेट भरता हो ना, चाहे वो शूज़ पॉलिश क्यों ना हो, उसका भी सम्मान कीजिए आप।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
काम कोई भी ख़राब नहीं। मैं देखता हूँ इंडस्ट्री में लोग जाते हैं, बुराई करते हैं, अच्छा जॉब करते हैं, अरे तू तो यही मरेगा जॉब करते करते। भाई साहब वो आपके साथ कभी ज्वाइन नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आप उन्हें उसके प्रोफेशन को छोटा दिखाए।
बिल्कुल।
और हर व्यक्ति NETWORK MARKETING ही करेगा तो बाकी काम कौन करेगा भैया?
हुँ, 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 हुँ। बिल्कुल।
फॉर्चुनेट मानते हैं हम अपने आप को कि ऊपर वाले ने हमको सेलेक्ट किया इसके लिए। तो इस इंडस्ट्री में आप बहुत सारी चीज़ें आप सीख सकते हो, समझ सकते हो, डेवलप कर सकते हो। डेवलपमेंट का बहुत बड़ा साधन है। इस बिजनेस में पैसा सबसे बाद में आता है, एक बात ध्यान रखिएगा।
हुँ।
पहले आपके अंदर में बोलने की कला आएगी, चलने की कला आएगी, लोगों की सुनने की कला आएगी।
हुँ, हुँ, हुँ।
जब आप लोगों को सुनेंगे ना, फिर जवाब देने की कला आएगी। और ये सब चीज़ें जब आ जाती है ना, मैंने एक बुक पढ़ा था
हुँ।
आ, अल नाइटिंगेल का।
ओके।
उस बुक में लिखा था कि इस धरती का सबसे बेवकूफ़ प्राणी इंसान है। पहले पेज पे
अच्छा।
मैं, मुझे किसी ने ये बुक सजेस्ट की, मैंने पढ़ा उसको, इस धरती का सबसे बेवकूफ़ प्राणी इंसान है। मैं बोला ये तो पागल राइटर है यार, ऐसे कैसे बोल सकता है। फिर मैंने उसको देखा, मैंने पढ़ना शुरू किया। उसने लिखा है कि भैया इंसान को ये पता है कि बेचने से पैसे मिलते हैं, बेचने से इस धरती पे कुछ भी किया जा सकता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
हर व्यक्ति, बड़े-बड़े आप जिसको भी देख लो, हर व्यक्ति बेचने पे लगा हुआ है,
हुँ।
लेकिन वो पूरी जिंदगी बेचने से नफरत करता है। I hate sale.
हुँ।
मैं बेचूँगा, मैं लोगों को प्लान दिखाऊं, मैं प्रोडक्ट बेचूँगा, मैं साबुन बेचने जाऊँगा, मैं सरफ बेचने जाऊँगा, मैं टूथपेस्ट बेचूँगा। भैया बाकी लोग क्या कर रहे हैं? यही तो कर रहे हैं।
हुँ।
तो ये इंडस्ट्री आपको बहुत कुछ देती है, पैसा सबसे बाद में देती है, लेकिन लोगों को उतना सब्र नहीं होता है, अपने आप को उतना डेवलप कर नहीं पाते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो लॉटरी का सिस्टम समझा, गन्ने का जूस देखा होगा आपने, इधर से डाला हल से, उधर से भल से रस निकल जाए।
हुँ, हुँ।
तो लीडर क्या करते हैं, वो पूरी, पूरी जिंदगी उसमें बाद में नींबू और पुदीना फंसाते रहते हैं।
ऐसा नहीं। <chuckles>
ये लोगों का हाल है। बहुत कुछ बदल सकता है ये इंडस्ट्री सर, कैरियर, कैरेक्टर।
हुँ, हुँ, हुँ।
मैं तो सिंपल सी बात बताता हूँ ना, आ, मैं पहली बार अपने पिताजी को लेकर के स्टेज पे गया था, क्योंकि एक बेटा होने का भी तो कुछ कर्तव्य है।
हुँ। हुँ।
तो उस दिन तक उनको लगता था कि मेरा बेटा निकम्मा निठल्ला नालायक ही।
हुँ, हुँ, हुँ।
जब वहाँ देखा, उतनी मान सम्मान मिली, तब उन्होंने एक वर्ड बोला सिर्फ कि बेटा ऊपर वाले को कहूँगा कि हर जन्म में तेरे जैसा बेटा दे दे।
हुँ।
और क्या चाहिए सर?
इससे बड़ी बात क्या है इससे बड़ी बात क्या है? बिल्कुल।
तो सिंपल चीज़ें हैं, यहाँ पर सब कुछ मिलता है, लेने वाला चाहिए।
हुँ, हुँ। लेने वाले से। अच्छा जैसे अभी आपने बताया कि हर इंसान बेच रहा है, मतलब ये इसके बारे में बताइए हर इंसान कैसे बेच रहा है? मतलब आप अ, मतलब सेल्समैन ही तो बेच रहे हैं, हर इंसान कैसे बेच रहा है?
यस।
इसके बारे में बताइए।
हम्म। मैं आपको बताना चाहूँगा कि हर इंसान कैसे बेच रहा है।
हुँ।
जॉब करने वाला आठ से दस घंटा अपना टाइम बेच रहा है।
अच्छा <laughs> ओके।
बच्चा जिस दिन पैदा होता है ना, उसी दिन से सेल्समैन हो जाता है अमन जी।
हुँ।
अब आप पूछो कैसे?
कैसे कैसे?
<laughs> तो होता क्या है, जिस दिन बच्चा पैदा लेता है ना, उसी दिन से सेल्समैन बन जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
आपने सुना होगा कि माँ तब तक दूध नहीं पिलाती है जब तक बच्चा रोता नहीं है।
हुँ, हुँ, हुँ।
सेल्समैन और पैदा लिया, उसको पता है रोने के बाद ही माँ वो भी अपना इमोशन बेच रहा है।
हुँ। <laughs> बिल्कुल।
आज जो अमन पॉडकास्ट, आप अपना काम कर रहे हैं, लोग आपके वीडियो को देखेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, देन आप चार पैसे कमाओगे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आप भी सेल्समैन हो, हम भी सेल्स, हर व्यक्ति बेच रहा है, हर व्यक्ति बेचने पे लगा हुआ है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
बिना बेचे हुए तो एक रुपया कमा ही नहीं सकता है। अब आप कहोगे सर डॉक्टर कहाँ बेच रहा है?
हुँ।
अपने टैलेंट को बेच रहा है। टीचर ट्यूशन पढ़ा रहा है, अपने टैलेंट को बेच रहा है।
हुँ।
अब उसमें समय की कीमत किसी की ज़्यादा होती है, किसी की कम होती है, सिंपल सी चीज़ है।
हुँ।
लेकिन बिना बेचे हुए तो इस धरती पे, लेकिन लोग क्या करते हैं, बेचने से नफरत करते हैं। तो अगर आप तरीके से कोई चीज़ बेचोगे तो बहुत बड़ा पैसा कमा सकते हो।
हुँ।
और नेटवर्क करना अपने शब्दों का खाता है, प्रोडक्ट का नहीं खाता।
हुँ।
जिसको जितना बढ़िया बेचना आता है, अगर अमिताभ बच्चन के वाक्य नहीं बिकते
हुँ।
तो माइनस और फिर प्लस में कैसे आता।
बिल्कुल।
तो सिंपल चीज़ है, हर आदमी को डायलॉग डिलीवरी करता है, हीरो बेच रहा है।
हुँ।
कोई हीरो आपको अच्छा लगता है, कोई अच्छा नहीं लगता है।
हुँ।
किसी का इमोशन बिक रहा है, किसी का लुक बिक रहा है, किसी का फेस बिक रहा है। आपने देखा होगा एक पिक्चर आई थी तेरे नाम।
हुँ, बिल्कुल।
अब आप कहोगे सलमान खान ने वहाँ क्या बेचा? बीच मांग, तेरे नाम, हर सैलून पे
हेयर स्टाइल। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, उस टाइम पे ट्रेंड चला था बिल्कुल।
हर व्यक्ति बेचने पे लगा हुआ है।
हुँ, हुँ, हुँ।
बेचने की पावर को जिस दिन हम समझ लेंगे
हुँ।
सब कुछ कर पाएँगे। जो चाहेंगे ना आप इस धरती पर सब कर पाएँगे।
हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा इंदर जी अ, मैं जेंट्स को तो देखता हूँ इस इंडस्ट्री में, लेडीज़ भी इसमें अब जुड़ने लगी हैं। तो लेडीज़ के लिए, महिलाओं के लिए अ, कितना सम्मान है उसके उनके लिए इस इंडस्ट्री में और कितना आगे तक वो जा सकती हैं? मतलब उन इस फ़ील्ड में उनके लिए क्या है?
सबसे बड़ा संभावना आज NETWORK MARKETING में महिलाओं के लिए है।
अच्छा।
आप देखेंगे लड़कियाँ पढ़ती है, लिखती है, एक टाइम आता है जब उसको घर में बैठा दिया जाता है।
हुँ। हुँ।
और हमने तो यही देखा है कि एक परंपरा हमारी हमारी बहू बिटिया, जब तक बिटिया पढ़ाई करती रहती है ना, मेरी बेटी ये करेगी, वो करेगी, वो करेगी, और जैसे ही वही बिटिया घर में बहू बन करके आती है ना, उसको घूंघट में, बेलन में बैठा दिया जाता है।
हुँ। बिल्कुल।
उसके पास मौका नहीं है, लेकिन ये इंडस्ट्री उनको भी मौका देती है। वो अपने बचे हुए समय का इस्तेमाल करके, आजकल तो ऑनलाइन भी सारी चीज़ें अवेलेबल हो गई है, सब कुछ है, तो वहाँ से भी वो कर सकती है।
हुँ।
और आज हिंदुस्तान की नेटवर्क इंडस्ट्री की बात करूँ मैं तो सत्तर परसेंट लेडीज़ सक्सेस है, थर्टी परसेंट में पुरुष है।
अच्छा।
यहाँ महिलाएँ हैं, हम सबकी गुरु माँ हैं, नाम नहीं लूँगा मैं आपके प्लेटफार्म पे, महीने का डेढ़ करोड़ रुपया बनाती हैं लेडीज।
बताइए।
हिंदुस्तान के NETWORK MARKETING में टाइकोन है वो, वो भी एक लेडीज है।
हुँ।
तो लेडीज़ के लिए, और सबसे बड़ी बात है कि हमारी माँ बहन बेटी अगर किसी दूसरे प्रोफेशन में है तो सिक्योर्ड शाम को घर लौटेगी या नहीं लौटेगी उसका पापा संदेह करता है। क्यों?
हुँ।
क्योंकि इन्वायरमेंट ऐसा ही है।
हुँ, बिल्कुल, माहौल बिल्कुल
ऑफिस में लड़कियाँ सुरक्षित नहीं है, होटल में लड़कियाँ सुरक्षित नहीं है।
हुँ।
आपने बहुत सारी घटनाएँ देखी होगी।
बिल्कुल।
मुझे एक घटना दिखा दीजिए कि NETWORK MARKETING में ऐसा हुआ है। क्यों? क्योंकि उसके साथ अपलाइन जो खड़ा होता है उसके बड़े भाई की तरह होता है, पिता की तरह होता है।
हुँ।
तो ये इंडस्ट्री महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित इंडस्ट्री है। और सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, अगर वो जॉब पे नहीं जा पाती है, बच्चे छोटे हैं, घर में रोक टोक है, तो घर बैठ कर के भी ये काम किया जा सकता है पार्ट टाइम में।
हुँ।
हमारे, अगर मैं अपनी टीम की बात करूँ तो लगभग साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा हमारी माताएं बहनें हैं और उन सबको लेकर के चल रहा हूँ।
अच्छा।
जब मिलती है ना भ-, कोई भैया, सब उनको लगता है कि ना मतलब ये अपना सगा है, तब मुझे लगता है कि ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम किया।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो महिलाओं के लिए बहुत अच्छी इंडस्ट्री है सर, सुपर। जी
हुँ, हुँ, हुँ।
अच्छा NETWORK MARKETING का फ्यूचर आप कहाँ देखते हैं? मतलब आगे अ, आगे आने वाले टाइम में आगे 10 साल बाद, 20 साल बाद ये कहाँ तक जाएगी और कितना मतलब लगता है कि इसका फ्यूचर इस इसमें जो लोग जुड़े हुए हैं उनका फ्यूचर बिल्कुल ब्राइट है या फिर ये कहीं न कहीं रुक जाएगा ये आगे चल के?
अमेजिंग है, अमेजिंग इस महीने में। अभी आप बैंक में जाइए खाता खुलवाने के लिए, बैंक में एक खाना होता था जहाँ पर मैं आपको लिखना होता था आप जॉब करते हैं कि बिजनेस करते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब आप किसी भी बैंक में चले जाइए, फॉर्म पर में एक ऑप्शन और होता है, जॉब बिजनेस NETWORK MARKETING, ये खाना जुड़ गया है।
अच्छा।
अब आप लिख सकते हैं NETWORK MARKETING वहाँ पर ओके कर सकते हैं। तो इसका क्या फ्यूचर है आज हिंदुस्तान के अंदर में, उसकी बात तो कम ही की जाए तो बहुत अच्छा है। मैं आपको एक उदाहरण बताना चाहूँगा। मैंने जब अपनी पढ़ाई शुरू की तो पिताजी ने पूछा क्या करोगे, तो उस टाइम में तीन चार ऑप्शन होता था, डॉक्टर बनूँगा, इंजीनियर बनूँगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट बनूँगा, यही सब चीज़ें होती थी, इंजीनियर, यही दो चार ऑप्शन होता था।
हुँ। हुँ, हुँ।
धीरे धीरे चीज़ें बदली, ऑप्शन बदलता चला गया।
हुँ।
आज किसी को शादी करनी होती है ना तो अपने बेटे, अपनी बिटिया के लिए कौन सा दूल्हा ढूंढा जाता है? इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, सरकारी नौकरी वाला हो।
डॉक्टर। सरकारी नौकरी।
अगर आप बिहार यूपी से बिलोंग करते हैं तो सरकारी नौकरी वाला।
हुँ।
लेकिन ये समय आ गया है जब लोग जाएँगे घर से बाहर निकलेंगे तो अपने बिटिया के लिए, अपनी बहन के लिए नेटवर्कर दूल्हा ढूंढेंगे। बोला दूल्हा कैसा होना चाहिए? बोला NETWORK MARKETING करने वाला। तो फ्यूचर इतना ब्राइट है। अभी हमने देखा था बहुत सारा वीडियो, स्मृति ईरानी जो हमारी मंत्री हैं उनका बहुत सारा वीडियो, हाँ अभी शायद एक्स में है।
हुँ, हुँ, मंत्री रह चुकी हैं अब तो हुँ। अब तो अ, हाँ, एक्स में है अभी।
तो अभी जब वो, वो थी तो उस टाइम में बहुत सारी चीज़ें बदली है।
हुँ, हुँ, हुँ।
इसके लिए कानून बन गया सर, कोई फ्रॉड नहीं कर सकता है, आ, जो लीगल कंपनी है वही काम करेगी।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उसके बाद गवर्नमेंट बार-बार चिल्ला करके बता रही कि भैया आने वाले पाँच साल में अभी ये इंडस्ट्री मान करके चलिए ज़्यादा से ज़्यादा तीस पैंतीस हज़ार करोड़ का।
हुँ। अच्छा।
अगर मैं बात करूँ इस इंडस्ट्री की तो आने वाले 2025 का जो आंकड़ा है सत्तर हज़ार करोड़ की इंडस्ट्री बनने जा रही है। ये आंकड़ा मेरा नहीं है, ये गवर्नमेंट का है, जो आप गूगल करेंगे तो मिल जाएगा।
हुँ, हुँ, हुँ। गवर्नमेंट है, ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
और गवर्नमेंट ये कह रही है कि ये तो मेरा अनुमान है, इसका तिगुना चौगुना जा सकता है।
हुँ, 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 हुँ।
आपने कभी सुना है कि अमेरिका में 18 साल के बाद माँ बाप से बच्चे अलग हो जाते हैं?
अमेरिका में। हुँ।
मतलब कहने का मतलब है कि उसके बाद आप उसको कुछ कह नहीं सकते, आप अपना डिसीजन नहीं थोप सकते।
हुँ। हाँ।
उसका कारण जानते हैं?
हुँ। हुँ।
वहाँ जब बच्चा पढ़ाई करता है ना स्कूल कॉलेज में, तो उसके साथ ही NETWORK MARKETING भी ज्वाइन करवा दिया जाता है।
हुँ। अच्छा।
और जैसे ही उसकी कॉलेजिंग कंप्लीट होती है ना सर, तो वो उतना इनकम कमा रहा होता है नेसेसरी है वहाँ पे, लेकिन अपने यहाँ क्या है, आप किसी को बोल दो और लोगों का रिएक्शन देखोगे ना आप, मैं तो कई बार शॉक्ड हो जाता हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ।
एक व्यक्ति को बोला NETWORK MARKETING, हाँ तू भी, ऐसे लग रहा हो जैसे मर्डर करके आ गया। बहुत अच्छा फ्यूचर है, बहुत ब्राइट फ्यूचर है। गवर्नमेंट चिल्ला चिल्ला करके बोल रही है और बाकी दुनिया में आप किसी के लिए रोज़गार पैदा नहीं कर सकते हो सर। ये एक इंडस्ट्री है, हज़ारों कंपनियां फल फूल रही है, हज़ारों अच्छी कंपनियां हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
किसी एक अच्छे कंपनी को सेलेक्ट कीजिए, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को सेलेक्ट कीजिए और चीज़ों को आगे बढ़ाइए, आप सक्सेस हो जाएंगे।
हुँ, हुँ, हुँ।
बहुत ब्राइट फ्यूचर है।
अच्छा इंदर जी अ, ऐसा बहुत सा देखने को मिलता है हमें और यही पूरा सोसाइटी में फैला हुआ है कि बहुत सी कंपनियां ऐसी आईं पिछले कुछ दिनों में, पिछले कुछ सालों में कि जिन्होंने अ, लोगों के साथ अ, ये रिलेशन बनाए, फिर उसके बाद में फ्रॉड करके निकल गई, पैसे लेके भाग गई कंपनियां। तो मतलब लोगों का विश्वास उठ सा गया था इससे बिल्कुल और अभी कई लोगों का तो बिल्कुल अभी इसीलिए दूर हैं वो लोग। तो ये अ, विश्वास कैसे बनाएँ? कौन-सी कंपनी अच्छी है, कौन-सी नहीं अच्छी है, इसको कैसे पहचानें?
लालच, कोई भी कंपनी ख़राब नहीं थी, इंसान के लालच ने उसको ख़राब किया है। अभी आपने देखा होगा कुछ दिन पहले एक सोशल ट्रेड की घटना हुई, क्रिप्टो करेंसी मार्केट में आ गई, लोग रातों रात अमीर बनना चाहते हैं और उस चक्कर में क्या होता है कि आज पैसा लगाया, दो साल में हम अमीर बन जाएं या छः महीना में अमीर बन जाएं, उस कॉन्सेप्ट पे काम करते हैं।
हुँ। हुँ।
जो लोग इस तरीके से आप लगे हुए हैं, मेरे पास भी कई बार फ़ोन आता है, इंदर सर कितना कमा लिया आपने पिछले सात साल में, अरे आओ ना आपको छः महीने में इतना करवा दूंगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
मैं उनको बताता हूँ, समझाता भी हूँ। गवर्नमेंट बार बार आप पेपर में देख रहे होंगे, लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा अच्छी कंपनी बुरी कंपनी। सबसे पहले तो NETWORK MARKETING की कंपनी और स्कीम एंड स्कैम कंपनी, दो तरीके की कंपनी है।
हुँ।
जो जेन्युइन NETWORK MARKETING की कंपनी होगी वो प्रोडक्ट गुड मॉर्निंग से गुड इवनिंग तक का देती होगी, परफेक्ट आपको टाइम से पैसा देती होगी, उसका मीटिंग ट्रेनिंग सेमिनार होता होगा।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
ये जितने उच्चे लुच्चे टाइप की कंपनियां हैं ना, उसका ना सही से आपको ऑफिस मिलेगा, ना चीज़ें सही से दिखाई देगी, आप ना वो I D S A का मेंबर होगा, ये सारी चीज़ें नहीं होगी।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
एक अच्छी कंपनी को सिलेक्ट करना है तो चार से पाँच पी को देखिए। अब ये पी क्या होता है?
हुँ। हुँ।
पहला प्रोफाइल।
Profile, okay.
हम अपने बच्चे की शादी करते हैं तो क्या देखते हैं? सबसे पहले खानदान देखते हैं, तो अच्छे खानदान का है या नहीं है।
हुँ। हुँ।
सेम प्रोफाइल देखिए कंपनी का कि प्रोफाइल सही है या नहीं है।
हुँ।
अगर उसका प्रोफाइल सही नहीं है, आपको पता चला छः साल से तो जेल में था, आया NETWORK MARKETING की कंपनी खोल करके बैठ गया, अब वो आपका क्या फ्यूचर बनाएगा?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उसका तो फ्यूचर खुद ही अंधेरे में लटका हुआ है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो पहला चीज़ प्रोफाइल, दूसरा चीज़ प्रोडक्ट। प्रोडक्ट आपके जेन्युइन यूज के होने चाहिए। कोई गद्दा बेच रहा है, कोई तकिया बेच रहा है, कोई सूट बेच रहा है, कोई पेंट बेच रहा है, कोई बर्तन बेच रहा है। जिस प्रोडक्ट की ज़रूरत आपको नहीं है उस प्रोडक्ट को लेकर के आप क्या करेंगे?
हुँ, हुँ, हुँ।
तो अगर सुबह से शाम तक, सुबह उठे ब्रश की ज़रूरत है, पेस्ट की ज़रूरत है, घर में बर्तन धोने वाले चाहिए, सप्लीमेंट्स चाहिए, फेस वॉश चाहिए, इन सब चीज़ों के प्रोडक्ट के ऊपर में चीज़ें बदलती है।
हुँ।
तो गुड मॉर्निंग से गुड इवनिंग तक का। और दूसरा प्रोडक्ट में भी देखिए आप हमारे पॉकेट साइज का है या नहीं है, हमारे बजट में है या नहीं है। मैं आपको आकर के बोलूँ अमन जी दो सौ रुपये का साबुन है आप ले लो, आप बोलोगे मैं तो तीस रुपये वाला साबुन इस्तेमाल करता हूँ, मैं क्यों दो सौ का लूँ?
हुँ। हुँ।
फिर अब मैं बताऊँगा क्वालिटी बहुत अच्छी है, बोला जब बजट में आएगा तभी ना क्वालिटी साहब, नंगा ना आएगा क्या, निचोड़ेगा क्या?
हुँ।
तो प्रोडक्ट की क्वालिटी आपके बजट साइज में होनी चाहिए, ये भी डिपेंड करती है।
बिल्कुल। ये भी।
दूसरा भी, तीसरा प्लान।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
प्लान आपको ठगने वाला नहीं होना चाहिए, कंपनी को अमीर बनाने वाला नहीं होना चाहिए। जितना आप मेहनत करते हो उतना पैसा आपको मिले, सबको बराबर मिले, ऐसा प्लान होना चाहिए। तो उसमें भी कंपनियां धांधली करती है। और उसके बाद पीपल, लोग, आप जिस कंपनी से एसोसिएट हो रहे हैं, चाहे कोई भी हिंदुस्तान की कंपनी हो, उसके मीटिंग ट्रेनिंग सेमिनार में जाइए, वहाँ देखिए लोग अच्छे हैं या नहीं है, चाहे वो किसी भी टीम के हों, आप सपोर्टिव लोग हैं या नहीं है, उससे मिल करके आपको खुशी होती है या नहीं होती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि भैया ज्वाइनिंग ला, ज्वाइनिंग ला, ज्वाइनिंग ला, ज्वाइनिंग। जो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी होगी ना, उस पर ज्वाइनिंग पे कम फोकस होगा, रिपर्चेज पे फोकस होगा कि लोग जो पिछले महीने सामान लेकर के गए तो उनके घर में सामान खत्म हुआ होगा, टूथपेस्ट खत्म हो गया, उसका फॉलो अप लो, उससे बातचीत करो, तो रिपर्चेज पे काम होता होगा।
हुँ।
वो ज्वाइनिंग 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 पर में अगर कोई काम कर रहा है तो वो स्कीम और स्कैम वाली कंपनी है। लोग लाओ, लोग लाओ, लोग लाओ, ऐसे नहीं चलता ऐसे।
हुँ।
तो पीपल, लोग, जहाँ जा कर के आपका दिल खुश हो जाए, मज़ा आ जाए कि ये अपने लोग हैं, अच्छे लोग हैं, चाहे वो किसी भी टीम के हो, सपोर्ट करने को तैयार हो, आप अच्छे कंपनी में हैं। और अगर ये चार पाँच पी नहीं है ना, तो आप समझ लो कि आप कहीं ना कहीं स्कीम स्कैम के चक्कर में फंस गए।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो एक अच्छे कंपनी का सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये फ्यूचर की बात है सर।
बिल्कुल। हुँ।
पता चला हमने तीन साल दे दिया, चार साल दे दिया, पाँच साल दे दिया और कंपनी गवर्नमेंट ने बैन कर दी या कुछ ऐसा हो गया। मैं क्यों नहीं आना चाहता था? मेरे बचपन के मित्र हैं, वो भी इन सब के भुक्तभोगी हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
सात साल काम करने के बाद वहाँ पे उस कंपनी को बैन किया गवर्नमेंट ने।
हुँ, सभी विश्वास टूट जाता है लोगों का।
और मैं उसको देखता था, साथ में हम पढ़े हैं, साथ में खाना खाया है, मैं उसको देखता था, मुझे लगता था कि ये फंसा देगा। तो चीज़ें, और आज मैं अपने आप को कोसता हूँ, काश साढ़े तीन साल पहले आया होता इस इंडस्ट्री में तो आज और भी बहुत सारी चीज़ें मैं कर पाता।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो एक अच्छी कंपनी का सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
मैं हमेशा बोलता हूँ, लोग जब मुझे पूछते हैं ना कि भैया अच्छी कंपनी और बुरी कंपनी का सिलेक्शन, तो मैं उसको बोलता हूँ कि ज़्यादा योगा सेहत के लिए अच्छा नहीं, ज़्यादा योगा सेहत के लिए अच्छा नहीं, और हर बाबा के पास लंगोट और कच्छा नहीं।
हाँ। <laughs>
तो सिंपल चीज़ें हैं, अच्छी कंपनी का सिलेक्शन करो, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी का सिलेक्शन करो, मेहनत करो। मेहनत तो हर जगह करनी पड़ती है, लोगों को आपको बताना पड़ेगा, चीज़ों को सीखनी पड़ेगी, आप सक्सेस हो जाओगे।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो ये अच्छी कंपनी और बुरी कंपनी में फ़र्क समझना पड़ेगा।
अच्छा इंदर जी अ, जैसे स्टूडेंट्स हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो अगर जैसे वो इस इंडस्ट्री में आना चाहें, वो जॉइन करना चाहें, तो वो कैसे जॉइन कर सकते हैं? क्योंकि घर वाले से अगर घर वालों को बोलते हैं तो वो तो पैसे देने वाले नहीं हैं जॉइन करने के लिए।
हम्म।
तो उनके लिए ऐसा कुछ है इस इंडस्ट्री में अ, स्टूडेंट्स के लिए कि वो भी मतलब अपना फ्यूचर बना सकें पढ़ाई के साथ-साथ इसमें?
मैं जब स्टूडेंट से मिलता हूँ अमन जी,
हुँ।
तो स्टूडेंट के पास अक्सर ये सवाल रहता है कि सर मेरे पास तो पैसे नहीं है, या मैं पापा से पूछ करके बताऊंगा।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उनका पूछना ये कहना जायज़ है, क्योंकि वाकई में, लेकिन उसके अंदर के मीनिंग को हमको समझना पड़ेगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
आज वो पैसे के लिए किसके ऊपर में डिपेंड है? अपने पिताजी के ऊपर में।
पिताजी के।
लेकिन उसी बच्चे को बोलिए कि आप पढ़ाई करते करते एक से दो घंटे में ऑनलाइन भी वर्क करके आप अपना पॉकेट मनी बना सकते हो, महीने का दस से पंद्रह हज़ार रुपया कमा सकते हो विदाउट एक रुपया इन्वेस्ट किए हुए।
हुँ, हुँ। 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 हुँ, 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 हुँ।
तो वही लड़का सोचता है कि अच्छा एक से दो घंटा तो मैं Facebook पर मैं टाइम देता हूँ,
हुँ।
यहाँ पर मैं दे दूंगा।
हुँ, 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 हुँ।
इस इंडस्ट्री को ज्वाइन करने के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि टूथपेस्ट आप कहीं ना कहीं से खरीदोगे,
हुँ, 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 बिल्कुल।
साबुन कहीं ना कहीं से लगाओगे आप, तो यहाँ पैसे पूंजी के नाम पर में तो कुछ भी नहीं लगता है, कमिटमेंट लगता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो स्टूडेंट जब आते मैं इस तरीके से बोलता हूँ उनको कि बाबू आप यहाँ पर मैं एक से दो घंटे वर्क करके, ऑनलाइन वर्क करके आप काम कर सकते हो। और उसके लिए क्या करना, Facebook आज हर बच्चे को पता है, instagram हर बच्चे को पता है, पोस्ट किया, अच्छी चीज़ें शेयर की, क्या यहाँ पर में हो सकता है, और धीरे धीरे उसकी ज्वाइनिंग्स होती है, लोग आते चले जाते हैं।
हुँ।
दूसरी चीज़, एक बात और, बच, जो आपके सक्की बच्चे हैं ना, जो नहीं कुछ करना चाहते हैं ना, वो कहेंगे मैं पिताजी से पूछ करके बताऊंगा।
हुँ।
तो मैं उस बच्चे को बोलता हूँ कि बेटा एक काम करो, मैं ही मिल लेता हूँ पिताजी से, क्योंकि आप जब जाओगे अपने हिसाब से आप दोगे, या हो सकता है उनके साथ कुछ ऐसी घटनाएं हुई होंगी कि उनका इस बिजनेस के प्रति छवि अच्छा नहीं होगा, तो मैं मिल लेता हूँ उनसे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
नहीं नहीं अंकल मैं पूछ करके बता दूंगा। क्या पूछोगे भाई, और क्या आपके पिताजी बताएंगे इस इंडस्ट्री के बारे में?
हुँ, हुँ, हुँ।
वो अपने फील्ड के मास्टर हो सकते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
एक बात मैं आपको बताऊं, क्या कोई लड़का गर्लफ्रेंड बनाने से पहले अपने पिताजी को पूछता है?
बिल्कुल नहीं।
रात भर हम लगे रहते हैं व्हाट्सएप पर में, बाबू सोना लव you,
<laughs> बिल्कुल नहीं पूछते।
तब तो नहीं पूछते हो। अगर आपने समझ लिया है, आपको लगता है चीज़ें अच्छी है, तो आप पिताजी को मनवा सकते हो। और अगर आपको लगता है चीज़ें अच्छी नहीं है, तो पिताजी तो पहले से मूड बना करके बैठे हैं, भैया इसमें कुछ होता नहीं है।
नहीं। हाँ, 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 बिल्कुल।
तो स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा मौका है, सुनहरा मौका है, और पढ़ाई करते करते अर्निंग का सोर्स ज्वाइन कर सकता है। और कोई भी बच्चा 24 घंटा नहीं पढ़ता, स्क्रॉलिंग करता है, वहीं से कमाई हो सकती है उसकी।
हुँ, हुँ। हुँ।
मेरे टीम के अंदर में बहुत सारे स्टूडेंट हैं, और धीरे धीरे जब चीज़ें, और ये कोई सिक्योर नहीं है आज के डेट में, इतनी मतलब आप कंपटीशन है ना, आप क्रिकेट के फील्ड में चले जाओ, हिंदुस्तान में 30 लाख से ज़्यादा क्रिकेटर हैं, 30 लैक्स।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
ये मैं उस क्रिकेटर की बात करता हूँ जो घर में नहीं, घर में खेलते हैं उसकी बात नहीं करता हूँ, जो विराट कोहली को सजेशन देते हैं, इधर से मारना था यहाँ से मार दिया।
हुँ, हुँ, हुँ। <laughs>
लेकिन सेलेक्ट कितने लोग होते हैं? 11 लोग।
11 लोग।
तो कंपटीशन तो हर जगह है।
बिल्कुल।
ये इंडस्ट्री मौका देती है, स्टूडेंट के लिए तो बहुत अच्छी इंडस्ट्री है सर।
हुँ, हुँ, हुँ। इंदर जी जैसे कि अ अ, कई लोग पहले स्टार्टिंग में जॉइन कर लेते हैं, जुड़ गए आपसे अ, बात की आपने और मतलब स्टार्टिंग में जॉइन कर लिया। लेकिन कुछ न कुछ दिनों के बाद क्या है ना अ, आगे जैसे ही उनको आप फ़ोन करते हैं कुछ दिनों बाद, 1-2 दिन बाद आगे कुछ करने के लिए, सेमिनार अटेंड करने के लिए या फिर अ, कहीं अ, मीटिंग के लिए, तो वो फ़ोन उठाना बंद कर देते हैं, बात करना बंद कर देते हैं, मतलब कनेक्शन तोड़ लेते हैं कहीं न कहीं सोसाइटी का प्रेशर होता है या फिर घर फैमिली का प्रेशर होता है, तो फिर वो मतलब बात करना बंद कर कर देते हैं, कनेक्शन तोड़ देते हैं कि मुझे नहीं करना है एक तरह से। हालाँकि स्टार्टिंग में जॉइन कर लिया, फिर वो तो इसके लिए क्या करते हैं? कैसे इन इन चीज़ों से?
इसको बोला जाता है फॉलो अप।
हाँ।
दो तरीके की मार्केटिंग होती है, एक होता है मैग्नेटिक मार्केटिंग, एक होता है च्युइंगम मार्केटिंग।
हुँ।
मैग्नेटिक सामने वाला आपसे आकर के चिपके, च्युइंगम आप जा कर के चिपक रहे हो।
हुँ।
कई बार क्या होता है, आप किसी को ज्वाइन करवा देते हो, सामने वाले ने प्रोडक्ट भी ले लिया, एक सेमिनार में भी चला गया, लेकिन अब उसके घर के लोग, अगल बगल के लोग, उसके मामा जी, चाचा जी, बनारस वाली बुआ जी, उस सबने उसको प्रेशर किया, नहीं नहीं उस उधर मत जाना आप, उधर खतरा है।
हुँ।
अब ये सारी चीज़ें सुन करके उसने आपका फ़ोन उठाना बंद कर दिया।
बंद कर दिया।
आपने बार बार फ़ोन किया, फिर वो क्या करता है, ब्लैक लिस्ट में भी डाल देता है, कई बार स्विच ऑफ कर देता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो इसका तरीका आप हर लीडर को सीखना पड़ेगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
आप उसको मैसेज डालिए बड़े प्यार से।
हुँ, हुँ, हुँ।
जैसे मैंने अमन जी ने मेरा फ़ोन उठाना बंद कर दिया तो मैं अमन जी को लिखूँगा, अमन जी नमस्कार, उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे हैं और मैं पिछले तीन दिन से फ़ोन कर रहा हूँ आपको, आप फ़ोन पिक नहीं किए हैं, मुझे आशंका हो रही है कि कहीं कोई ऐसी घटना तो नहीं हो गई है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
आ, मैं चाहूँगा कि सर आप मुझे दो मिनट के लिए कॉल ज़रूर कीजिएगा, कॉल बैक ज़रूर कीजिएगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
अब अमन जी ने देखा, कोई रिप्लाई नहीं।
हुँ, हुँ, हुँ।
मैंने फिर फ़ोन किया, अमन जी फ़ोन नहीं उठा रहे हैं। मैंने फिर मैसेज दिया, सर पिछले पंद्रह दिन से मैं आपको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, दिल बैठ रहा है, रियली बता रहा हूँ, बहुत आशंका हो रही है। आप काम एक अलग मैटर है सर, हमारा आपका रिलेशन भी तो है,
हुँ।
आप मुझे एक बार कॉल ज़रूर कीजिए। फिर भी नहीं फ़ोन उठा रहे हैं अमन जी।
हुँ।
अब अगर मुझे अमन जी का घर का पता है, मैं सुबह सुबह घूमते घूमते निकल जाऊंगा उधर।
हुँ।
मुझे ये पता है कि सुबह अमन जी घर पे मिलेंगे। मैंने बेल बजाया, अमन जी नमस्कार, ठीक ठाक है, क्या हो गया, आप पंद्रह दिन से फ़ोन ही नहीं उठा रहे हैं। भाभी जी निकले, भाभी जी नमस्ते, क्या हो गया, मैं इधर से ही निकल रहा था, मैं तो बहुत एकदम घबरा गया था। अरे सर वो काम नहीं करना था। छोड़िए ना अमन जी, काम के लिए काम हम साइड में रखते हैं ना, काम के लिए नहीं आया हूँ मैं, वो तो आपका डिसीजन है। बैठिए भाभी जी, चाय बनाओ, चाय वाय पिया सारी चीज़। अब वो अपने आप बताएगा, पूरी चीज़ें निकालेगा, उसके मन के अंदर में जो निगेटिविटी लोगों ने डाला है, फिर सामने वाला नब्बे परसेंट चांस है कि वो फिर से स्टार्टअप हो जाएगा।
हुँ।
क्योंकि बाहर में जो उसको कचरा डाला गया है, एक फार्मूला है गार्बेज इन गार्बेज आउट, कचरा डालोगे कचरा निकलेगा।
हुँ। हुँ।
और सिंपल सी बात है, आदत, संगत, गुरु, ये तीनों चीज़ें ठीक है ना, तो सब कुछ अच्छा हो जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो फिर मैंने अमन जी का फॉलोअप लिया, चीज़ें बदली, ऐसे धीरे धीरे। दूसरी चीज़ें क्या होती है कि <clears throat> आप देखेंगे बहुत सारे लोग आते हैं, सफलता भी चाहिए। लास्ट में आपको एक कहानी सुनाना चाहूँगा।
हुँ, हुँ।
सफलता इस इंडस्ट्री में किसको मिलती है? जो पेन लेने को तैयार है, जो कष्ट सहने को तैयार है, जो लोगों की खरी खोटी सुनने को तैयार है। मैं आपको एक घटना बताता हूँ सर। मैं एक जगह प्लान दिखाने गया था। मेरी पत्नी की बहुत अच्छी सहेली विडो, मतलब विधवा थी। मैं उसको प्लान दिखा रहा हूँ, चाय वाय बना करके लेकर के आई, सारी चीज़ें मैं उसको प्रोडक्ट वगैरह दिखा रहा हूँ। तब तक मैं उसका ससुर जी आए। ससुर जी आए तो बहू जो थी साइड हो गई अपना। मुझे आते हाँ क्या है भाई, ये क्या है?
हुँ।
मैं बोला अंकल जी ये बुलाई थी, ये सारी चीज़ें, मेरी पत्नी भी है।
हुँ, हुँ, हुँ।
दो मिनट के अंदर में अपना सामान बांधो, निकलो यहाँ से फटाफट।
हुँ, हुँ, हुँ।
मेरी मैडम को थोड़ा, मैं बोला कोई बात नहीं। हमने उनकी चाय भी नहीं पी, हमने अपना सामान पैक किया, गेट तक चला गया।
हुँ।
मेरी पत मैंने फिर बोला उनको कि मैं बोला अंकल जी ऐसे नहीं आते हैं, बुलाया गया था तब आए। सामने वाला आया, गर्दन पे ऐसे लगाया और ऐसे धक्का मार कर के बोला पता नहीं भिखारी कहाँ कहाँ से आ जाते हैं, चल निकल यहाँ से।
हुँ।
डेढ़ साल के बाद वही बंदा अपनी बहू का हाथ पकड़ करके मेरे पास लेकर के आया, बाबू गलती हो गई, आज मेरे टीम का हिस्सा है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो लोग ओवरनाइट सक्सेस नहीं, लोगों की धारणाएँ अलग अलग है। मैं आपको एक सवाल पूछता हूँ अमन जी, अभी तक आपने मुझसे बहुत सारे सवाल पूछे, अब मैं आपको एक सवाल पूछता हूँ, गोदी में अगर लल्ला चाहिए तो क्या करना पड़ेगा?
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
उसका एक प्रोसेस है।
बिल्कुल।
गोदी में अगर लल्ला चाहिए तो सबसे पहले क्या होगा, लड़का लड़की देखा जाएगा, फिर अमाउंट वगैरह जो भी आजकल तो प्रथा है तो सारी चीज़ें तय होगी, कौन से रिसोर्ट में शादी होगी, कितने लोग बारात में आएंगे, फिर वो भंगड़ा होगा, टोली सजेगी, फिर लड़की ससुराल आएगी, कहीं ना कहीं हनीमून का पैकेज बुक किया जाएगा, ये सारी चीज़ें होंगी।
बिल्कुल। हुँ। हम्म। हुँ।
फिर वो नौ महीना का कष्ट लेना पड़ेगा।
हुँ।
अगर वो बोलेगी मैं नौ महीने का कष्ट नहीं लूँगा या लूँगी तो कहाँ से होने वाला है? तो नौ महीने का कष्ट लेगी, बड़ा पेट लेकर के चलेगी, पेन बर्दाश्त करेगी, हॉस्पिटल जाएगी, वो लेबर पेन से गुजरना पड़ेगा।
और उसके बाद गोदी में लल्ला आएगा। लोगों की स्थिति क्या है? दो महीना में लल्ला चाहिए जी। दो महीना के बाद उठ करके दूसरे कंपनी में कूद करके चले गए, वहाँ तीन महीने में लल्ला चाहिए।
हुँ।
और टोटल गिनने एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, नौ महीना तो हमने पूरा कर दिया। अरे भाई बीच में मिसकरेज हो गया, उसको कौन देखेगा? <laughs> तो गोदी में लल्ला चाहिए तो उसका प्रोसेस है।
बिल्कुल।
आपके पॉडकास्ट के माध्यम से मैं एक बात जरूर कहना चाहूँगा सभी लोगों को, यहाँ सफलता मिलती है, साथ चलने से सफलता मिलती है, काम करने से सफलता मिलती है, अपने आप को पॉजिटिव एनर्जी रखने से सफलता मिलती है, मीटिंग ट्रेनिंग में जाने से सफलता मिलती है, प्रत्येक दिन घर से निकल करके काम करने के बाद सफलता मिलती है। और मेरा फेमस लाइन है, मैं हमेशा गुनगुनाता हूँ और आज आपके पॉडकास्ट के माध्यम से भी मैं गुनगुना करके चलूँगा कि दो कदम चलो। मेरा बड़ा फेमस शेर है, मेरा खुद का लिखा हुआ है कि मंजिले महफिले कशिशे कामयाबी यूं ही नहीं मिलती मेरे दोस्त, मंजिले महफिले कशिशे कामयाबी यूं ही नहीं मिलती मेरे दोस्त, खुद को मेहनत की भट्टी में तपाना पड़ता है और दुनिया बाद में चलती है पीछे पीछे, पहला कदम खुद को बढ़ाना पड़ता है।
क्या बात है।
तो जब तक आप पहला स्टेप नहीं लेंगे तब तक वो कारमा आपके पीछे नहीं।
नहीं।
आप, मैं भी अकेला निकला था, आप भी अकेले निकले थे, हर व्यक्ति दुनिया में अकेला आता है, बाद में लोग उसके पीछे पीछे चलते हैं।
हुँ।
तो मैं हमेशा गाता हूँ कि सफलता यहाँ कैसे मिलती है, और मैं भी गुनगुनाना चाहूँगा आज आपके पॉडकास्ट के माध्यम से कि दो कदम तुम भी चलो, दो कदम हम भी चले, दो कदम तुम भी चलो, दो कदम हम भी चले, मंजिले आजादी के, मंजिले आजादी के आएंगे चलते चलते, दो कदम तुम भी चलो, दो कदम हम भी चले।
बहुत बढ़िया सर, बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you,
Thank you so much sir, आपने इतना वक़्त निकाला हमारे लिए और बहुत-बहुत शुक्रिया अ, क्योंकि काफ़ी बिजी बिज़ी शेड्यूल रहता है आपका, काफ़ी सारे seminar अटेंड करते हैं, इतनी इतनी बड़ी टीम लेके चल रहे हैं आप 10,000 लोगों की।
thank you, thank you बेटा।
<laughs> मेरे लिए वक़्त निकाला उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और थैंक यू सो मच. देखते रहिए THE AMAN PODCAST।